<clears throat> गुड इवनिंग, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और प्रिपरेशन बहुत अच्छी स्तर से चल रही होगी आपकी। तो थंबनेल से आपको पता चल गया होगा टॉपिक के बारे में, तो स्टार्ट करते हैं आज का topic. Okay, let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, get subscription. देखो सब्सक्रिप्शन से क्या बेनिफिट है यहाँ, यहाँ आपको मिलती है daily live classes. Live classes के माध्यम से आप अपने अपने एजुकेटर से टॉपिक को बहुत अच्छे स्तर से समझ सकते हो, साथ में पोल के माध्यम से क्वेश्चन के आंसर दे सकते हो, डाउट सेशन में डाउट क्लियर भी करवा सकते हो आप अपने, है ना, और क्लास के अंदर भी डाउट पूछ सकते हो। ठीक है, लाइव टेस्ट के माध्यम से अपनी प्रिपरेशन को एवेल्युएट कर सकते हो। यहाँ आपको स्ट्रक्चर कोर्सेज मिलते हैं, अनलिमिटेड एसेस, यानी यहाँ जो भी आपको रिकॉर्डेड क्लासेस, लाइव क्लासेस जो मिलती हैं आप उन्हें कहीं भी और कभी भी आप देख सकते हो। क्लियर है? तो करना क्या है आपको, सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है और अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर देना है। क्लियर है? मैं Hareesh Gautam, जैसे कि आप जानते हो मैं पिछले छः वर्षों से निरंतर UPSC सीसेट, एसएससी जैसे एग्जाम के लिए पढ़ा रहा हूँ। जो ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने बहुत सारे विद्यार्थियों को गाइड किया है, जिनमें आज अनेकों विद्यार्थी केंद्र सरकार और राज्य सरकार के विभिन्न विभिन्न पदों पर अपनी सेवाएं भी दे रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है देखो बहुत बेनिफिट होने वाला है आपको यहाँ से। क्लियर है किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या कंटेंट पढ़ना चाहिए आपको, है ना, क्या अप्रोच होनी चाहिए एग्जाम के लिए, तो सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, सिलेबस कंप्लीट भी कर रहे हैं, साथ में सारी चीज़ें ये भी डिस्कस होती हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हैं, प्रैक्टिस सेट भी हैं, जिससे कि आप आसानी से अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर पाओ। ठीक है, तो आप टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हो, टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। जैसे कि आप जानते हो मेरी Unacademy पर डेली क्लास होती है, लाइव क्लासेस भी होती हैं, डेली लाइव क्लासेस होती है शाम पाँच बजे। आप मुझे वहाँ जुड़कर मेरे सारे सेशन ज्वाइन कर सकते हो, साथ में रिकॉर्डेड सेशन भी आप देख सकते हो, जिससे कि आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर पाओ और आपके अंदर एक समझ विकसित हो पाए। क्लियर है? और आप अपना एग्जाम आराम से क्वालिफाई कर पाओ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर मुझे फॉलो कर सकते हो और वहां से मेरे सारे सेशन ज्वाइन कर सकते हो। Unacademy पर मेरे साथ ही हंड्रेड प्लस टॉप एजुकेटर हैं जो काफ़ी लंबे अरसे से आपको गाइड कर रहे हैं, अपने सब्जेक्ट के एक्सपर्ट हैं, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर हैं जो आपको गाइड कर रहे हैं। यहाँ बहुत सारे कोर्स पहले से लॉन्च हो रखे हैं, साथ में समय समय पर यहाँ कोर्स आते रहते हैं। तो यहाँ जैसे कि बात करें, आप सब्सक्रिप्शन दो माध्यम से ले सकते हो, एक प्लस के माध्यम से, दूसरा आइकॉनिक के माध्यम से। यहाँ प्लस में क्रैश कोर्स के साथ में कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर के लिए आपके पास सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है। क्लियर है? तो कोई भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। साथ में अगर जैसे ही सब्सक्रिप्शन लेते हो तो रेफरल कोड HKG1 आप यूज़ कर सकते हो। रेफरल कोड यूज़ करते हो तो आपको यहाँ से टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। प्रॉपर आपको गाइड किया जाएगा हर स्टेज पर, जहाँ पे आपको हेल्प की नीड होगी वहाँ आपकी हेल्प की जाएगी। क्लियर है?
यहाँ आप सब्सक्रिप्शन आइकॉनिक में भी जब लेते हो तो आपको यहाँ कंप्लीट वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर के लिए सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है। कोई भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, रेफरल कोड HKG1 आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं बात करूं अगर आपके ऑप्शनल की तो आप ऑप्शनल ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ कोई भी ऑप्शनल हो आपका, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर हैं जो आपको ऑप्शनल के लिए बारे, बारे में गाइड करेंगे और कंप्लीट कराएंगे, तो ऑप्शनल ज्वाइन कर सकते हो या वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर के लिए आपके पास सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है क्रैश कोर्स के साथ में। अगर आप किसी भी प्रकार का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप HKG1 code use करके मुझसे जुड़ सकते हैं, प्रॉपर टीम से जुड़ सकते हैं और यहाँ से आपको मिलेगा टेन परसेंट का डिस्काउंट और प्रॉपर आपको हर स्टेज पर गाइड किया जाएगा इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के साथ में। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ Unacademy कॉम्बैट एग्जाम हो रहा है, बहुत सारे बच्चों ने एनरोल भी कर रखा होगा, आप दे भी रहे होंगे। जिन बच्चों ने एनरोल नहीं किया आप एनरोल कर लीजिए। क्लियर है? तो यहाँ से आप अपना एग्जाम दे सकते हो, जिससे कि आपको ऑल इंडिया लेवल पे आपकी रैंक दिखाई जाएगी। यहाँ आपको क्या रहेगा, यानी ज्ञान के साथ में प्राइज भी रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो जो बच्चे इस एग्जाम को दे रहे होंगे या दिया होगा इन्होंने, उन्हें पता होगा। क्लियर है ना? चलिए, तो आपको मैं एक थोड़ी सूचना दे देता हूँ। देखो यहाँ आपको पता है जैसे कि दो हज़ार इक्कीस को टारगेट रखते हुए प्रीलिम्स के ट्वेंटी एट्थ दिसंबर से बैच लॉन्च हुए हैं इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के साथ में। तो यहाँ आप ज्वाइन कर सकते हो और ज्वाइन करने के बाद में अपना कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हो पूरा टू थाउजेंड ट्वेंटी के टारगेट करते हुए। यहाँ आपको नोट्स मिलेंगे, डाउट सेशन रहेंगे, नोट्स की पीडीएफ रहेगी आपके पास, इंटरव्यू का भी आपको प्रिपरेशन कराया जाएगा, प्रीलिम्स जो टेस्ट सीरीज है उसका एनालाइज होगा, या कंप्लीट आपको यहाँ टारगेट दो हज़ार इक्कीस को करते हुए आपके बैच लॉन्च हुए हैं। तो ज्वाइन कर लीजिए अगर अभी आपने ज्वाइन नहीं किया। दो हज़ार इक्कीस अगर टारगेट है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ बहुत सारे बैच लॉन्च हो रखे हैं, जैसे इक्कीस को टारगेट रखते हुए, दो हज़ार बाईस को टारगेट रखते हुए, दो हज़ार तेईस को टारगेट रखते हुए। क्लियर है? तो आप किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, कोई भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। कोई भी अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो तो रेफरल कोड HKG1 आप यूज कर सकते हो, HKG1, ठीक है। HKG1 अगर यूज करते हो तो हर किसी सब्सक्रिप्शन पर आपको टेन परसेंट का मिलेगा डिस्काउंट, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है आइकॉनिक के प्राइस हाइक होने वाले हैं, तो जब तक <clears throat> यानी उससे पहले ही अगर आप सब्सक्रिप्शन ले लेते हो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। ये सारी फैसिलिटी आपको मिलती है अगर आइकॉनिक में आप सब्सक्रिप्शन लेते हो, ठीक है ना। तो आप ज्वाइन करिए और कंटिन्यू अपनी प्रिपरेशन करिए और अपना सिलेक्शन भी निर्धारित कर सकते हो। प्रॉपर डेडिकेशन और जुनून के साथ अगर पढ़ते हो, प्रॉपर इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के साथ गाइड, यानी जो आपको बेस्ट एजुकेटर गाइड करेंगे, तो आप अपना सिलेक्शन भी निर्धारित कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं आज के सेशन का पहला क्वेश्चन। तो मिसलेनियस क्वेश्चन जानेंगे, क्लियर है, प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन है इसमें। तो बात करेंगे, सबसे पहले आपका प्रैक्टिस सेशन चल रहा है जैसे कि आपको पता है। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा।
देखो इसी पैटर्न का क्वेश्चन सीसेट में आया था 1.27 27 27, मैंने ये कर दिया 1.23 23 23। तो ये क्वेश्चन है आपका, तो बताइए क्या आंसर आएगा आपका। ये क्या दे रखा है, कोई भिन्न, इसे भिन्न के रूप में बदलना है। दिए गए प्रश्न को किस भिन्न के बराबर है, या जो दिया गया संख्या है जो आपको इस तरह से दिखाई दे रहा है ये किस भिन्न के बराबर है। अगर मैं आपसे सबसे पहला क्वेश्चन पूछूं आपसे कि मुझे पहले तो ये बताओ, ये जो दिखाई दे रहा है ना, ये one point two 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 three two three two three, ये डॉट डॉट डॉट, पहले ये बताओ रेशनल है या इरेशनल है। अगर मैं आपसे पूछूं रेशनल है या इरेशनल है, परिमेय है या अपरिमेय है, तो आपको सबको जवाब देना है। देखो जैसे कि आपको पता है ये रिकॉर्डेड सेशन है, मैं आपके जवाब देख नहीं सकता, बट आपको जवाब जरूर देखना है, ठीक है, जिससे मैं बाद में देखूं तो सारी चीजें मैं भी पता कर पाऊं कि हाँ आप रिवीजन और प्रैक्टिस बहुत अच्छे स्तर से कर रहे हो। क्लियर है ना? और आपको भी फील होगा यस सर बहुत अच्छा है सर, बिल्कुल है ना, एक फीलिंग आएगी। तो आपका, आपसे पूछा जाए, कोई अगर पूछता है, मैंने ही पूछा आपसे कि भैया बताइए ये रेशनल नंबर है या इरेशनल नंबर, तो आप कहोगे सर ये रेशनल नंबर है। कैसा नंबर है? रेशनल, परिमेय संख्या है ये। कैसी है? परिमेय संख्या। परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या मैं आपको बताया था, यानी कि अगर आप कहोगे अपनी भाषा में परिमेय संख्या वो होती है जो p अपॉन क्यू के रूप में होती है, q is not equal to zero. Clear है? मैंने क्या कहा, मैंने आपको एक डेफिनेशन बताई थी अपने, बस केवल आपको समझाने के लिए। मैंने कहा जिसके बारे में पता है वो परिमेय, नहीं पता परिमेय, आपको ये क्या मतलब है? अरे मैंने ये कहा था जिसकी लिमिट पता, देखो लिमिट का मतलब ये पता है ये आगे चल रहा है, हमें इसके बारे में पता है आगे क्या है। तो आपको जैसे one point two three two three two three ये आगे चल रहा है तो आगे भी क्या आएगा टू थ्री, हमें पता है आगे क्या आएगा, या फिक्स हो जाता। जैसे वन पॉइंट टू थ्री फिक्स है तो हमें पता है ये फिक्स है, फिक्स है, क्लियर है ना, फिक्स है, इसकी लिमिट कहाँ है वन पॉइंट टू थ्री तक है, ठीक है। अगर ये होता one point two three four five six, फिर यहाँ फोर आ गया, थ्री आ गया, टू आ गया, डॉट डॉट डॉट, क्या इसके बारे में पता है आगे क्या नंबर आएगा? आपको नहीं पता। जब नहीं पता तो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया अपरिमेय, और पता है तो क्या हो गया परिमेय। कितना अच्छा है ना। तो बस, तो मैं बस ये इस क्वेश्चन से जुड़ा हुआ पूछ लिया। ये कैसा नंबर है? डेसिमल नंबर है। डेसिमल में कौन सा है? Non terminating repeating decimal number. कौन सा नंबर है? Non terminating repeating decimal number, ठीक है। तो एक चीज से आपसे जुड़ी हुई बहुत सारी चीजें आपको यहाँ क्लियर हो गई। कौन सा नंबर है? Non terminating repeating decimal number. और ये कौन सा है? Non terminating non repeating decimal number. Clear है? तो आपको यहां से पता चल गया। अगर कोई पूछता है कि ये बताओ non terminating repeating decimal number कैसे होते हैं, आपको सर रेशनल होते हैं। कैसे होते हैं? रेशनल। और ये कैसे होते हैं? इरेशनल। चलिए तो आ जाते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। चलिए तो क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्या है ये? मैंने कहा किस भिन्न के बराबर है। सर आप कहोगे सर ये जो ना, इसे अपन ऐसे लिख सकते हैं 1.27 पर बार, सॉरी 1.23 पे बार।
आपको अगर याद, अगर पता हो कि अगर इसे बार वाली जो डेसिमल नंबर है जो आपको इस तरह से दिखाई दे रहा है रिकरिंग डेसिमल है, तो इन्हें कैसे चेंज करते हैं। तो मैंने आपको अगर आपको याद हो तो बताया कि भैया इसे ऐसे लिखेंगे one plus point two three पे यानी बार लिख सकते हैं आपको जी सर लिख सकते हैं। वन को प्लस रहने दो। मैंने क्या कहा, जितने नंबर पर बार है, जितने नंबर पर बार है, पूरी संख्या है, पॉइंट के बाद पूरी संख्या है, पूरी संख्या पे पूरी की पूरी पे जितने नंबर पे बार है उतने ही नौ लिख देते हैं, उतने ही नौ लिख देते हैं। तो आप कहोगे सर इसे लिख देंगे twenty three upon ninety nine और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सही तेईस बट्टे निन्यानवे। क्या हो जाएगा, एक सही तेईस बट्टे निन्यानवे। क्लियर है क्या? इतनी बात आपके समझ में आई? जल्दी से बताओ, क्या मेरी ये बात आपके समझ में आई? मैंने क्या कहा, जैसे एक एग्जांपल पूछता हूं, मैं कहा भैया अब बताओ 27 पे बार है, इसे क्या लिखेंगे? आप कहोगे सर सत्ताईस बटे निन्यानवे, और चेंज कर लेंगे नौ तीस सत्ताईस और ग्यारह से नौ बार, ठीक है। तो आप कहोगे सर कट जाएगा। जैसे मैंने कहा ये बताओ five three two, five three two, अब ये इस पूरी संख्या पे बार है तो इसे क्या लिखेंगे? आप कहो सर पाँच तीन दो बटे नौ नौ नौ, मतलब जितनी संख्याओं पे बार है पूरी पॉइंट के बाद सारी की सारी पे अगर बार है, लेकिन उनमें देखना कितने पे बार है। आपने देखा कितने डिजिट हैं वो, आपको सर दो डिजिट हैं, दोनों आ गई। यहाँ कितने डिजिट हैं, तीन, तो तीन नौ आ गई। क्लियर है? तो इस तरह से कर लोगे आप क्वेश्चन। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> यदि विभाजन के नियम में के प्रश्न में, मतलब डिविजिबिलिटी वाला डिवीजन वाला क्वेश्चन है, भाजक भागफल का पांच गुना है और शेषफल का दो गुना, यदि भागफल चार है, यदि भागफल चार है तो भाज्य बताओ। भाज्य मतलब आपको सर भाज्य मतलब क्या होता है? भाज्य मतलब डिविडेंड, डिविडेंड बताना है आपको, है ना। यहाँ क्या दिया है, डिवीजर जो है क्वोशेंट का फाइव टाइम्स है और रिमाइंडर का टू टाइम्स है। तो मैंने कहा इस प्रकार के क्वेश्चन आप कैसे करते हो, मैंने कहा ये भाग है, ऐसे करके तो भाग देते हो। ये क्या होता है, इधर भाजक होता है, इधर क्या होता है भागफल, और इधर क्या होता है शेषफल। इधर डिवीजर होता है, इधर क्वोशेंट होता है, इधर रिमाइंडर होता है। और आपको एक बहुत अच्छे स्तर से पता है कि sir dividend is equal to क्या होता है, divisor into quotient plus remainder होता है ना। भाज्य बराबर क्या होता है, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल होता है ना, आपको जी सर होता है। जब अगर होता है तो अब इस प्रश्न में अलग अलग चीज नहीं दी है, ना तो भाजक दिया ना भागफल दिया, केवल क्या दिया, केवल भागफल दिया, शेषफल भी नहीं दिया, लेकिन इनका रेशियो दिखा है, इनका रेशियो दिया है, इनका रिलेशन दिया है। आप कहोगे सर भाजक जो है ना भागफल का पांच गुना है, किसका गुना है, पांच का, किसका, भागफल का। इसका मतलब पहले हमें ये देखना है इस प्रश्न में क्या दिया है, इसमें दिया है भागफल, तो भागफल से ही शुरुआत करेंगे। अगर मैंने कहा कि इस संख्या में भागफल कितना है, आप कहोगे सर चार है, और ये भाजक चार का कितना गुना है, आप कहोगे सर पांच गुना है, कितना गुना है, पांच गुना। तो चार का पांच गुना कितना हो जाएगा, आप कहोगे सर बीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बीस, बोलो हाँ है। लेकिन इसने कहा कि जो भाजक है रिमाइंडर का दो गुना है, रिमाइंडर का कितना है, दो गुना, मतलब रिमाइंडर में अगर दो का गुना करेंगे बीस आएगा। मतलब ऐसे देखो रिमाइंडर में अगर दो का गुना करेंगे तो बीस आएगा, तो रिमाइंडर कितना होगा, आपको दो से बीस कटेगा दस बार, इसका मतलब रिमाइंडर कितना आ गया दस, बोलो हाँ या ना।
या फिर मेरे तरीके से समझ लो, मेरा तरीका मतलब तरीका वही है लेकिन समझ लो। जैसे मैंने कहा इधर से अगर इधर जा रहे हैं गुणा कर रहे हैं तो लौट के आएंगे तो क्या करना पड़ेगा, भाग, साइन चेंज कर दो, भाग करना पड़ेगा। जैसे इधर से इधर प्लस जाते तो लौट के आते तो माइनस करना पड़ता, तो हम इधर से इधर जा रहे हैं इंटू करना पड़ रहा है, लौट के आएंगे भाग, तो 20 में 2 का भाग तो कितना हो गया 10। इसका मतलब आपको पता चल गया रिमाइंडर कितना है 10, क्वोशेंट कितना है 4, डिविडेंड कितना है आपको 20। तो अब आपको पता है डिविडेंड नहीं, सॉरी डिवीजर, डिवीजर कितना है 20। अब आपको पता है, क्या पता है, डिविडेंड is equal to भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक कितना है 20, भागफल कितना है 4, प्लस शेषफल कितना है 10, और आंसर कितना आएगा आपको दस, बीस चौक अस्सी और 10 कितना हो गया 90। तो आंसर क्या आएगा 90 आएगा। आंसर क्या आएगा 90 आएगा। क्लियर है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? क्या ये बात आपके समझ में आ रही है? ठीक है, तो बाकी मैंने आपको नंबर सिस्टम बहुत अच्छे स्तर से पढ़ाया है, हर एक टॉपिक को समझाते हुए। तो आपने जिन्होंने ये प्रैक्टिस सेशन है तो प्रैक्टिस में आपको मैं प्रैक्टिस और रिवीजन करा रहा हूँ, ये रिवीजन और प्रैक्टिस सेशन है, बाकी कंप्लीट आप टॉपिक पढ़ सकते हो। क्लियर है? आपको डिटेल में जाके मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, वहां से आपको नंबर सिस्टम सारी चीजें जान सकते हो। ठीक है, बाकी और भी आने वाली लाइव क्लासेस में लेके आएंगे, ठीक है, टॉपिक उसमें डिटेल में चर्चा करेंगे, पूरा डिटेल में, है ना। चलिए तो करते हैं प्रैक्टिस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपके सामने, बताइए जब किसी संख्या, क्या कह रहा है, आ, ये रहा, चलिए ठीक है यही है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन में क्या कहा है ध्यान से देखियो। जब किसी संख्या को किसी भाजक से विभाजित करते हैं, किससे भाजक से, किसी संख्या को भाजक से विभाजित करते हैं तो शेष फल 63 बचता है। कितना बचता है, 63। जब उस संख्या के दो गुने को, उस संख्या के दो गुने को उसी भाजक से विभाजित करेंगे, उसी विभाजित करते हैं तो शेषफल 55 आता है, तो भाजक कितना है? अच्छा क्वेश्चन है। अब आपको सर ऐसे से कैसे करें, इसे कैसे क्वेश्चन को करें, मैंने कहा भैया समझो, जब किसी संख्या को किसी भाजक से विभाजित करते हैं तो शेषफल 63 आता है। मैंने कहा कोई नंबर है, उसमें हमने क्या है, हमने भाग दिया 63 से, सॉरी हमने किसी, जब किसी संख्या को भाजक से, किसी भाजक से भाग दिया, शेषफल कितना आया, शेषफल कितना आया, शेषफल 63 आया। पहली बार रिमाइंडर कितना आया, पहली बार रिमाइंडर कितना आया, 63। क्लियर है। जब उस संख्या के दो गुने को उसी भाजक से भाग देते हैं, उस संख्या के दो गुने को उसी संख्या से भाग देते हैं तो 55 शेषफल आता है। तो देखो ऐसे समझो, ऐसे समझो, डिटेल थोड़ा सा बता देता हूं। मैंने कहा मान लिया कि भैया आपने डी से भाग दिया डिवीजर से, क्वोशेंट आया था क्यू, क्वोशेंट कितना था क्यू, और रिमाइंडर कितना है, रिमाइंडर कितना है 63। तो क्या यही संख्या होगी वो? आपको जी सर यही संख्या होगी। क्या यही संख्या होगी? आपको जी सर यही संख्या होगी। अब अगर इसी संख्या के दुगने संख्या को, इस संख्या के दो गुने को, इस संख्या के दो गुने को, तो क्या हो जाएगा two D, two D into Q और प्लस तिरसठ दूनी कितना हो जाएगा 126, यही हो जाएगा दूसरा दो गुना।
अब इसमें क्या कहा गया, इसी संख्या में जब हमने किससे भाग दिया, किससे भाग दिया, आप कहोगे सर डी से भाग दिया, तब रिमाइंडर कितना आ रहा है, तब रिमाइंडर कितना आया, तब रिमाइंडर कितना आया 55, तब रिमाइंडर कितना आया 55। मतलब आप कहोगे सर इसमें तो पूरा पूरा भाग चला जाएगा इतने पार्ट में, क्योंकि डी से डी कट जाएगा यहाँ से। तो आप देखो केवल इसमें भाग देंगे तो भागफल यहाँ इसमें से कितना शेषफल आ रहा है 55, मतलब 55 बच रहा है। इससे भाग देने के बाद डी से अगर 126 में भाग देते हैं तो 55 शेषफल बचता है। कितना शेषफल बचता है 55। इसका मतलब क्या हुआ कि 126 से वो कितना कम है, 55 कम है, यानी 126 में 55 का घटा देंगे तो कितना आएगा, आप कहोगे सर कितना आ जाएगा, 6 में से 5 गया 1 और 12 में से 5 गया तो कितना आएगा, तो आप कहोगे 7, 71 आंसर आ गया। कितना आएगा 71। कुछ के तो फ्यूज उड़ गए होंगे सर ये क्या कर दिया है ना, लेकिन ध्यान से समझोगे हो जाएगा। क्लियर है? अगर मैं इस सवाल को डायरेक्ट करता ना, डायरेक्ट करता तो मैंने आपको डायरेक्ट आपको दिमाग में हो तो अप्रोच बताई है। क्या अप्रोच, हमें क्या कहा गया, संख्या का दुगना, तो हमें संख्या का दुगना नहीं, अगर संख्या का दुगना नहीं रिमाइंडर का दुगना करो। 63 का डबल कितना हो गया 126, 126 में उसी से भाग देंगे, उसी से भाग दे रहे हैं तो आपका शेषफल कितना है 55, मतलब वो 55 कम है, तो 126 में से 55 घटा दिया, आंसर कितना है 71। एक सेकंड में तो ये आंसर आ गया। लेकिन जब आपको कॉन्सेप्ट अप्रोच पता होंगे तभी तो सम कर पाओगे ना, ये ऐसे कैसे कर दिया ना, तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा डिटेल समझा दिया है। बाकी मैं आपको टॉपिक जब समझाता हूँ तो आपको पूरा डिटेल बताता हूँ किस तरह से क्या कैसे, ये प्रैक्टिस सेशन है इसलिए आपको थोड़ा सा हिंट दी जा रही है। देखो मान लिया कि नंबर कोई एन है, उसमें कोई डिवीजर पता नहीं क्या था, डी से भाग दिया, क्वोशेंट क्यू आया, रिमाइंडर 63 आया। उसने क्या कहा, इस संख्या का दोगुना कर दो, तो दोगुना करेंगे टू डी इंटू क्यू हो जाएगा, और तिरसठ का डबल 126, ये दोगुना करने पे ये संख्या बन गई, ये संख्या आपकी दोगुना करने पे बन गई। क्लियर है? अब मैंने कहा इसमें डी से भाग दो, जब इतनी संख्या में डी से भाग दिलवाएगा तो ये तो कट जाएगा, ये तो कट जाएगा, मतलब यहाँ तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। लेकिन डी से जब 126 में भाग देते हैं तो 55 शेषफल बचता है। अब मैंने कहा किसी संख्या से 126 में भाग दो और 55 शेषफल बचा, तो वो संख्या क्या थी, आप कहोगे सर 126 से 55 कम होगी, होगी ना, तभी तो 55 शेषफल बचा, नहीं कम होती तो 55 काहे को शेषफल बचता, तो इसलिए 126 में से 55 घटा दिया और आंसर कितना आ गया 71। आंसर कितना आ गया 71। क्या ये बात मेरी समझ में आई आपके? जल्दी से बताओ, इतनी बात समझ में आ गई, कर लोगे ना? हाँ ना बोलना है आपको, बिल्कुल यस सर समझ में आ गया सर, बहुत अच्छे समझ में आ गया। क्लियर है? क्या ये कर पाओगे? जल्दी से बताओ, क्या ये क्वेश्चन कर पाओगे? कर पाओगे क्या? चलिए वेरी गुड, तो इस तरह के क्वेश्चन कर पाओगे, चलो वेरी गुड। तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में क्या कहा गया ध्यान से समझो।
एक संख्या को 555 तथा 445 के योग से विभाजित करने पर, ठीक है, प्रैक्टिस सेशन है, बाकी अगर आपको कंप्लीट करना है ना, पहले आप इसे पढ़िए, उसके बाद में आपको एक आइडिया डेवलप होगा, अरे सर वाह, मतलब ऐसे करने होते हैं क्वेश्चन, है ना, इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है ये है, ठीक है ना, तो यहाँ से एक समझ विकसित होगी। फिर डिटेल में आप यहाँ से जो बच्चों ने प्रैक्टिस कर रखी है, जो बच्चों ने पढ़ रखा है, तो उन्हें प्रैक्टिस करना है, उन्हें रिवीजन करना है। साथ में अगर आप फर्स्ट टाइम क्लास ले रहे हो तो एक बार क्लास लेने के बाद, कंप्लीट करने के बाद जो मैंने टॉपिक पढ़ाए उन पर आप काम करिएगा, उन्हें आप देखिएगा, है ना। देखो, एक संख्या को 555 तथा 445 के योग से विभाजित करना है, के योग से, तो जल्दी से बताओ, अभी थोड़ा बता देना थोड़ी देर में। चार सौ पचपन, चार सौ प-, पाँच सौ पचपन और चार सौ पैंतालीस के योग से विभाजित करना है। भागफल उसके अंतर, जो भागफल है, क्वोशेंट है, उसके डिफरेंस के दो गुने के बराबर है। किन के डिफरेंस के? 555 और 445 के डिफरेंस के दो गुने के बराबर है। तथा शेषफल 30 है, तथा शेषफल 30 है। तदनुसार संख्या बताओ, तब बताओ संख्या क्या होगी। आपको सिंपल है, काम कैसे करना है, ऐसे करना है, आपको कैसे करना है, ऐसे करना है। मैंने क्या कहा, दो संख्याओं का योगफल, तो 555, 555 और 445, इनका योगफल कितना हो गया? आप कहोगे सर इनका योगफल 1000 हो गया। तो इसने क्या कहा, योगफल यानी डिवीजर है, ये क्या है, डिवीजर है, भाजक है, इस 1000 से भाग देना है। इन दोनों का डिफरेंस क्या है, इन दोनों का अंतर क्या है? आप कहोगे सर इन दोनों का अंतर है कितना, 210, 210 है क्या, 110, कितना है 110, है ना, अंतर कितना है 110। अब 110 अंतर, अब ये कह रहा है जो उनके अंतर के दोगुने के बराबर है, क्वोशेंट क्या, भागफल कितना होगा, इनका दुगना, और इसका दुगना कितना होगा 220। देखो डिवीजर दिया है कितना हो गया 1000, क्वोशेंट दिया है 220 और रिमाइंडर कितना दिया है 30, रिमाइंडर कितना है 30। अब तो आप संख्या निकाल लोगे, अब तो आप संख्या निकाल लोगे। कैसे? क्योंकि आपको पता है sir dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, आपने बताया। तो अगर मैंने ये बताया तो आप बताओ डिविडेंड कितना, सॉरी डिवीजर कितना है 100 या 1000, 1000, डिफरेंस कितना है 220, मतलब क्वोशेंट कितना है 220 और रिमाइंडर कितना है 30। तो आंसर क्या आएगा, आप कहोगे सर ये आंसर आ जाएगा 22030। कितना आंसर आएगा, बाईस हज़ार तीस नहीं बाईस हज़ार तीन, देखो एक तो जीरो और तीन जीरो यहाँ, तो कितना आएगा दो दो एक दो तीन, तीन जीरो ये हो गई, आप इसमें एक और जीरो हो गई जिसकी, तो ये हाँ हो गया 30 और आंसर कितना आएगा, ये आएगा 2,20,030। कितना आएगा 2,20,030 आंसर आएगा। क्लियर है? तो आंसर क्या आएगा हमारा 2,20,030 आंसर आएगा, ये आंसर आ जाएगा।
क्या मेरी बात समझ में आई? क्या मेरी बात समझ में आई आपको? चलो एक और बार समझा देता हूँ, एक और बार समझा देता हूँ, ठीक है ना। समझो मैंने क्या कहा, कोई संख्या में भाग दिया जाता है 555 और 445 के योगफल से, तो 555 और 445 का योगफल कितना हो गया, 1000। जो उनका भागफल आता है इन दोनों के अंतर के बराबर होता है, अंतर के दुगने के बराबर। तो इनका अंतर कितना है 110, तो इसका दुगना कितना हो गया 220, और रिमाइंडर कितना है 30। तो आपको पता है भाग भाज्य बराबर क्या होता है, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। भाजक कितना है 1000, भागफल कितना है 220 और शेषफल कितना है 30। तो 220 और 3 जीरो और चिपका दो, ठीक है, और प्लस 30 कर दो, तो आपका सर आंसर कितना आएगा 2,20,030। कितना आएगा 2,20,030 आंसर आएगा, ये आंसर आएगा। क्लियर है? क्या मेरी बात आपके समझ में आई? जल्दी से बताओ हाँ या ना। कर लोगे? आपको जी सर कमेंट करना है, बिल्कुल समझ रहे हो ना, सबको कमेंट करना है, हाँ ना बिल्कुल सबको कमेंट करना है। क्लियर है? और अगर चीज़ें अच्छी लगती है ना तो लाइक शेयर और किया करो आप, ज़्यादा से ज़्यादा अगर लाइक शेयर करोगे ना तो बहुत अच्छे से समझ में आएंगी, है ना। <laughs> आपका भी भला होगा, आपको भी बेनिफिट होगा, है ना, तो जिन तक ये चीज़ें पहुंचेंगी उनका भी बेनिफिट होगा। क्लियर है ना? चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस, देखिए क्वेश्चन क्या दिखाई दे रहा है आपके सामने। देखिए 11 की पावर 13, क्वेश्चन है 11 की पावर 13 और 7 की पावर 13 इस किससे पूर्णतः विभाजित होगी? 11 की पावर 13 और 7 की पावर 13 किससे पूर्णतः विभाजित होगी? जल्दी से बताओ। अगर आपने पढ़ा है ये कॉन्सेप्ट, मैंने आपको पढ़ाया है, तो जल्दी से बताओ क्या इसका आंसर होने वाला है, इसका आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से बताओ, जल्दी से आंसर बताओ। आपको सर बता देंगे, आपको सर बता देंगे। तो देखो समझो भैया, समझो भैया क्या आंसर होने वाला है इसका। देखो मैंने क्या कहा, मैंने कहा भैया इसे क्या करना है, देखो 11 की पावर 13 माइनस 7 की पावर 13 पूर्णतः किससे विभाजित होगा। तो अगर आपको ध्यान में हो तो मैंने आपको एक अप्रोच बताया, अगर कोई नंबर है, आ, ये ए है, ए की पावर एन है और आपका माइनस बी की पावर एन है, अगर एन एक ऑड नंबर है, कैसा नंबर है, ऑड, एन अगर एक कैसा नंबर है, ऑड नंबर है, तो ये हमेशा किससे डिवाइड होगा, हमेशा किससे डिवाइड होगा, ए माइनस बी से। या फिर अगर एक इवन नंबर भी होता ना ये, तो भी ए माइनस बी से डिवाइड हो जाता है। इसका मतलब हमेशा इसका फैक्टर ए माइनस बी होता है। कैसे बताया था आपको, डिटेल मैंने समझाई थी क्यों होता है ऐसा, ठीक है। देखो 11 की पावर 13 माइनस 7 की पावर 13, तो पावर कैसी है, ऑड है, बीच में डिफरेंस का साइन है, माइनस का साइन है, तो 11 में से 7 घटा देंगे कितना आएगा, 4। मतलब हमेशा ये 4 से विभाजित होगा, हमेशा ये 4 से विभाजित होगा। क्या समझ में आया? इसका एक फैक्टर जो होगा हमेशा ए माइनस बी होगा, एक फैक्टर हमेशा ए माइनस बी होगा। पावर कैसी है, ऑड नंबर है, बीच में साइन माइनस का है, तो आप कहोगे सर हमेशा किससे विभाजित होगा, इनका जो डिफरेंस होगा ना इससे हमेशा विभाजित होगा। क्लियर है?
अगर ये क्वेश्चन हो जाता, मैंने कहा ये क्वेश्चन है <clears throat> सत्रह की पावर ग्यारह प्लस सात की पावर ग्यारह, अब ये किससे विभाजित होगा? मैंने कहा अगर पावर कभी भी ऑड है, पावर कैसी है? ऑड, और बीच में साइन कैसा है? प्लस का, तो हमेशा इनके प्लस से डिवाइड होगा। तो सत्रह और प्लस सात कितना हो रहा है? आप कहोगे सर सत्रह और सात कितना हो गया? ट्वेंटी फोर। तो हमेशा किससे विभाजित होगा ये? चौबीस से तो होगा ही होगा। हमेशा किससे विभाजित होगा? चौबीस से। क्लियर है? क्या समझ में आया ये वाला कॉन्सेप्ट? क्या आपके समझ में आया? क्लियर है? तो डिविजिबिलिटी में आपको मैंने बहुत सारी चीज़ें समझाई थी आपको, है ना, याद है क्या आपको? ओके, तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस नो, आपको सर बिल्कुल बढ़ जाइए। तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन और बताइए आंसर क्या होगा। देखिए प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। ये कह रहा है मैं शेषफल क्या होगा, दी गई संख्या में शेषफल क्या होगा। रिमाइंडर बताना है आपको, क्या बताना है? रिमाइंडर। तो शेषफल निकालने के लिए मैंने आपको दो कॉन्सेप्ट बताए, एक तो नेगेटिव कॉन्सेप्ट भी होता है शेषफल का, एक पॉजिटिव शेषफल। आंसर हमेशा पॉजिटिव आता है, लेकिन हमें शेषफल वो लेना होता है जो छोटा होता है। क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि कैलकुलेशन को छोटा करने के लिए, मतलब कैलकुलेशन को बड़ा आसान करने के लिए ऐसा करते हैं। कैसा करते हैं? देखो ऐसा करते हैं, जैसे मैंने कहा इस क्वेश्चन की बात करूं मैं, इस क्वेश्चन की बात करूं मैं, तो देखो ऐसे यहाँ लिख देता हूँ सात सौ इक्यावन गुणा नौ सौ इकहत्तर या तिहत्तर, तिहत्तर गुना कितना है आठ सौ उनचास। इसमें किससे भाग देना है आपको? सर पच्चीस से भाग देना है। तो पच्चीस की विभाज्यता का नियम क्या बताया था मैंने कहा पच्चीस की विभाज्यता का नियम है अगर किसी संख्या में लास्ट के दो डिजिट, लास्ट के, लास्ट के टू डिजिट, लास्ट के टू डिजिट में अगर भाग चला जाए तो संख्या में भी भाग चला जाता है। अगर कुछ बच रहा है तो वो उसका शेषफल हो जाता है, वो उसका शेषफल हो जाता है। तो देखो हमें पूरी संख्या में भाग नहीं देना, हमें केवल पचास इक्यावन में देना है। तो पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस दूनी पचास, तो आप कहोगे सर शेषफल कितना है? प्लस का वन। यहाँ करेंगे पच्चीस तिया पिचहत्तर, तो पिचहत्तर ज्यादा है कितना? दो, तो माइनस का दो, माइनस का दो। लेने को तो अपन पच्चीस दूनी पचास तेईस ले सकते थे, लेकिन तेईस क्या हो जाता? बड़ा हो जाता। तेईस बड़ी संख्या है और दो छोटी संख्या है, तो तेईस से गुणा करना ज्यादा आसान होगा या दो से? आप कहोगे सर दो से होगा। क्लियर है? यहीं अगर मैं बात करूं पच्चीस से उनचास में, तो पच्चीस एकन पच्चीस या पच्चीस दूनी पचास, तो माइनस का क्या आएगा? वन। पचास ज्यादा है ना, पचास ज्यादा है ना, कितना ज्यादा है? एक, तो ये माइनस का वन आएगा। क्या आएगा? माइनस का वन आएगा। क्या समझ में आया? माइनस और प्लस का कॉन्सेप्ट समझ में आया? देखो मैंने क्या कहा एक बार फिर समझो, पच्चीस दूनी पचास, तो पचास छोटा है, कितना छोटा है? एक, तो इसलिए प्लस का वन आ गया।
क्लियर है? पच्चीस या पिचहत्तर, पिचहत्तर बड़ा है, कितना बड़ा है? दो, तो माइनस का दो आ गया। पच्चीस एक वन पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, तो पचास बड़ा है, कितना बड़ा है? एक बड़ा, इसलिए माइनस का आ गया। क्लियर है? तो बाकी मैंने आपको समझाया है बहुत अच्छे से, देखो ठीक है। तो आप देखोगे अब बीच में साइन कैसा है? मल्टीप्लाई का, तो मैंने कहा मल्टीप्लाई एक गुना दो दो, दो एकन दो, तो दो हो गया। लेकिन अब साइन किसका आएगा? आप कहोगे सर माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं, माइनस माइनस क्या हो जाते हैं? प्लस, तो प्लस का आएगा, तो आंसर कितना आएगा? दो आंसर आएगा। रिमाइंडर कितना आएगा? दो आएगा। रिमाइंडर कितना आएगा? दो आएगा। क्या समझ में आया? बताओ, क्या मेरी ये बात आपके समझ में आई? चलो एक बार फिर समझा देते हैं। मैंने कहा पच्चीस से भाग देंगे इक्यावन में तो प्लस वन आएगा, पच्चीस तिया पिचहत्तर माइनस का दो आएगा, पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास माइनस का वन आएगा, माइनस का गुणा माइनस में करेंगे प्लस हो जाएगा, दो एकन दो, दो एकन दो, और कितना हो गया? दो, यानी आंसर कितना होगा? दो। आंसर हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, आंसर हमेशा पॉजिटिव। अगर कभी नेगेटिव आता है, कभी नेगेटिव आता है आपका, तो क्या करना है, जो भाजक है ना उसे उसके साथ जोड़ देना है। जैसे मैंने कहा माइनस का दो आता अगर, तो अपन क्या करते हैं माइनस के दो के साथ में पच्चीस जोड़ देते, तो कितना आ जाता? तेईस आ जाता। कितना आ जाता? तेईस आ जाता। क्या समझ में आया? अगर माइनस दो आता तो पच्चीस जो भाजक है ना जिससे भाग दे रहे हो उसके साथ जोड़ दोगे, तो माइनस दो जोड़ोगे पच्चीस के साथ, तो पच्चीस में से इसका मतलब दो घटाना पड़ेगा, तो कितना आ जाता? तेईस आता। लेकिन यहाँ कितना आंसर आ रहा है? यहाँ पॉजिटिव आ रहा है पहले से ही, तो आंसर क्या आएगा? दो होगा। आंसर क्या होगा? दो होगा। क्लियर है? क्या इतनी बात समझ में आई आपको? जल्दी से बताओ, इतना समझ में आ गया आपको? सर बिल्कुल समझ में आ गया। चलो समझ में आ गया तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए। देखो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन अभी 2020 के पेपर में पूछा गया था प्री में, है ना। प्री में जिसने बच्चे ने प्री देखा होगा, प्री का पेपर, तो उसे पता होगा, है ना। तो इसमें इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था, है ना, पाँच पाँच करके पूछा था, पाँच गुना दस गुना ऐसे करके पूछा था, है ना, याद है क्या आपको? चलो जल्दी से क्वेश्चन बताओ इसका आंसर। मैंने कहा एक गुना दो गुना तीन गुना, और कहाँ तक है ये? दो सौ तक। कहाँ तक है? दो सौ तक। तो आपको बताना है दाहिनी ओर राइट हैंड पर कितने जीरो होंगे, राइट हैंड पर कितने जीरो होंगे। तो बताइए क्या आंसर आएगा, बताइए आंसर क्या आने वाला है। <clears throat> बोलिए जल्दी से आंसर क्या आने वाला है। आप कहोगे सर इस तरह का जब भी क्वेश्चन आएगा ना, इस तरह का जब भी क्वेश्चन आएगा तो आपने डायरेक्ट अप्रोच बताई थी। बोलो क्या बताई थी आपको? सिंपल है सर, हमें पता है जीरो वैसे किससे बनता है, आपको जीरो सर फाइव और टू के मल्टीपल से बनता है। जीरो हमेशा किससे बनता है? फाइव और टू के मल्टीपल से। दोनों के मल्टीपल करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों का प्रोडक्ट से बनता है, दोनों के प्रोडक्ट से बनता है। यानी जितने किसी संख्या में, जिसी मल्टी, जिस किसी मल्टीप्लिकेशन में जितने पाँच और दो के जोड़े होंगे, जितने पाँच और दो के जोड़े होंगे उतना ही क्या बन जाएंगी? जीरो, उतनी ही क्या बनेंगी? जीरो। बोलो हाँ है ना आपको? जी सर।
तो अगर मैं यहाँ क्वेश्चन की बात करूं, अगर मैं यहाँ क्वेश्चन की बात करूं तो पाँच गुना दो कितना है, दस। यानी अगर मैंने कहा कहीं अगर दिया है एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस गुना चार दिया है, तो आप कहो सर एक सौ पच्चीस में कितने पाँच हैं, आपको तीन, और चार में कितने दो हैं, दो, तो कितने जोड़े बनेंगे, दो यहाँ है, तीन यहाँ है, तो कम क्या है, दो, तो इसका मतलब कितने जोड़े बनेंगे, दो, और जितने जोड़े बनेंगे उतनी ही जीरो होती हैं। क्लियर है। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं एक गुना दो गुना तीन गुना और कहाँ तक है, दो सौ तक, तो एक बात बताओ इसमें पाँच कम होंगे या दो कम होंगे? आप कहोगे सर दो कम नहीं होंगे, पाँच कम होंगे। क्या कम होंगे, पाँच। क्यों? क्योंकि देखो पाँच में पाँच आएगा, फिर दस में पाँच आएगा, पंद्रह में पाँच, बीस में पाँच, लेकिन दो तो बहुत जगह आ रहा है, दो में दो, चार में, छः में, आठ में, दस में, बारह में, मतलब इसमें अगर हमने ये पता कर लिया पाँच कितने हैं तो उतने ही क्या हो जाएंगे, जीरो। तो भैया उसके लिए क्या पता करोगे, देखो <clears throat> उसके लिए क्या पता करोगे, समझो मैंने क्या कहा, इसमें पाँच कितने, तो डायरेक्ट अप्रोच बता दे रहा हूँ। अगर आपका कहीं पे भी कहाँ से स्टार्ट हुआ है, वन से, one into two into three into और डॉट डॉट जहाँ तक लास्ट तक जा रहा है, तो डायरेक्ट क्या करना है, जैसे दो सौ है, इसमें देखना है पाँच, तो पाँच से भाग देंगे कितने बार गया, चालीस बार, फिर पाँच से भाग देंगे कितने बार गया, आठ बार, फिर पाँच से भाग देंगे कितने बार गया, एक बार। तब तक भाग देना है जब तक के भागफल पाँच से छोटा ना आ जाए, जब तक कि भागफल पाँच से छोटा ना आ जाए, और जो भागफल है ना उन्हें जोड़ देना है। तो चालीस और आठ अड़तालीस और एक कितना हो गया, उनचास। तो इसका नंबर ऑफ जीरो कितने हो जाएंगे, उनचास। नंबर ऑफ जीरो कितने हो जाएंगे, उनचास। क्लियर है? क्या मेरी बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई आपको? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात आपके समझ में आ गई? कर लोगे ना, हो जाएगी ना आपको? जी सर हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ठीक है, तो बढ़े। देखो मैंने क्या कहा, कभी भी सीरीज अगर वन से स्टार्ट हो रही है, वन टू थ्री, और इस तरह से जिस नंबर पर एंड हो रही है, तो हम क्या करेंगे, उस नंबर को पकड़ के लेके आएंगे, उस नंबर को पकड़ के लेके आएंगे। जैसे दो सौ है, इस दो सौ को पकड़ के लेके आएंगे। अब दो सौ को किससे डिवाइड करेंगे, पाँच से डिवाइड करेंगे, कितने बार गया, चालीस बार। फिर डिवाइड करेंगे, कब तक डिवाइड देंगे ऐसे बार बार, तब तक देंगे कि भागफल पाँच से छोटा ना आ जाए। तो आप फिर पाँच से भाग दोगे चालीस में, और कितने बार गया, आठ बार। फिर पाँच से भाग देंगे, पाँच एकन पाँच, रिमाइंडर कितना आया, तीन। हमें रिमाइंडर से कोई भी मतलब नहीं है, हमें शेषफल से कोई मतलब नहीं है, हमें केवल भागफल से मतलब है। किससे मतलब है, भागफल से। तो आप देखो कितना है, चालीस आठ अड़तालीस और एक कितना हो गया, उनचास। आंसर कितना आएगा, फोर्टी नाइन। आंसर कितना आएगा, फोर्टी नाइन। क्लियर है? हम क्या करेंगे, जो भी इनके क्वेश्चन आए हैं ना, उन क्वेश्चन को ऐड कर देंगे। तो चालीस और अड़तालीस और एक कितना हो गया, उनचास। कितना आंसर हो गया, उनचास। क्या ये बात मेरी समझ में आई आपके? क्या ये वाली बात समझ में आई? जल्दी से बताओ, क्या ये बात समझ में आई? हाँ ना, क्लियर है क्या? क्या इतनी बात क्लियर है?
जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात क्लियर है? तो आपको जी सर क्लियर है ना। चलो तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। ओके वेरी गुड, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने और बताइए आंसर क्या होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, बताइए आंसर क्या होने वाला है। दी गई संख्या, मतलब जो दिया गया क्वेश्चन है <clears throat> उसको बताना है राइट हैंड पे कितने शून्य होंगे, राइट हैंड में कितने जीरो होंगे, जल्दी से बताओ। दिया गया क्वेश्चन है, दिए गए संख्या में कितने जीरो होंगी, जल्दी से बताइए। आपको सर सिंपल है, अभी आपने बताया कब से स्टार्ट हो सीरीज वन से, लेकिन ये तो दो से स्टार्ट हो रही है, दो गुना चार गुना छः गुना आठ। आप कहोगे इसका तो आपने बताया नहीं, नहीं बताया तो उसी फॉर्मेट में इसे बदल सकते हो। आपको कैसे बदल सकते हैं, मैंने कहा इसे लिख सकते हैं टू इंटू वन, आपको जी sir, into two into two, क्योंकि फोर को लिख सकते हैं, सिक्स को two into three, two into three, four, eight को टू इंटू फोर, और इसी तरह से आप कहाँ तक जा सकते हो, इसी तरह से इंटू करते हुए टू इंटू कहाँ तक जा सकते हैं, फिफ्टी वन तक। कहाँ तक जा सकते हैं, फिफ्टी वन। बोलो हाँ या ना, हाँ ना, आपका जी सर जा सकते हैं। यहाँ से दो कॉमन, यहाँ से दो कॉमन, यहाँ से दो कॉमन, यहाँ से दो कॉमन, यहाँ से, तो कितने बार दो कॉमन है आपको, दो दो कितने बार है, कॉमन नहीं आएगा, मतलब हर हर चीज में दो दो कितने बार है आपको सर, फिफ्टी वन टाइम, मतलब दो की पावर इक्यावन अलग हो गई। तो यहाँ से क्या बचेगा, one into two into three, और कहाँ तक जाएंगे, फिफ्टी वन तक। क्लियर है। अब आप कहोगे सर इस सीरीज में हम पता कर सकते हैं, एक से इक्यावन तक होता तो पता कर सकते हैं। क्लियर है। लेकिन अब आपको बताऊं ना मैं, अगर आपको डायरेक्ट भी करना है ना, डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो डायरेक्ट कैसे कर सकते हो, क्या क्या कॉमन दिखाई दे रहा है, हर किसी में किस किस का मल्टीपल हो रहा है, दो का, हर किसी का दो का है, तो दो दो निकालेंगे सब में से, मतलब लास्ट में दो से डिवाइड कर दो, बस दो से डिवाइड करेंगे, लास्ट में कितना आ गया फिफ्टी वन, मतलब डायरेक्ट फिफ्टी वन में देंगे। पाँच से भाग कितने बार गया, दस बार, फिर पाँच से देंगे कितने बार, दो बार, और दस और दो आंसर कितना आएगा, बारह, यानी आंसर कितना आएगा, बारह। क्या मेरी बात समझ में आई आपके, क्या इतनी बात समझ में आई, जल्दी से बताओ। पहले तो डिटेल मैंने आपको समझाया कैसे सीरीज बनती है, <clears throat> पहले तो मैंने आपको डिटेल समझाया कैसे सीरीज बनती है। तो सीरीज कैसे बनेगी, इस तरह से two into one, two into four, two, two into three, ऐसे करके टू इंटू कहाँ तक है, फिफ्टी वन तक। क्लियर है। यहाँ से हमने जब मल्टीप्लिकेशन करके देखने लगे तो ये कितना है, टू इंटू फिफ्टी वन पावर, क्योंकि एक दो तीन ऐसे कितने इकट्ठे हो जाएंगे, फिफ्टी वन इंटू क्या होगा, one into two into three into और फिफ्टी वन तक। क्लियर है। हमने क्या देखा, इस सीरीज में हम पता कर सकते हैं कितने जीरो हैं। कैसे, इक्यावन में अगर पाँच से भाग देंगे, पाँच से देंगे दस बार जाएगा, फिर पाँच से देंगे दो बार। लेकिन ये काम हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। मैंने क्या क्या डायरेक्ट कर सकते हैं, देखो ये रहा, मैंने कहा लास्ट नंबर में क्या क्या है, वो किसके मल्टीपल हैं सारे, ये दो के मल्टीपल हैं, दो से डिवाइड कर दिया, दो से डिवाइड कर दिया, कितने बार गया, फिफ्टी वन टाइम, कितने बार गया, फिफ्टी वन। पाँच से भाग देंगे दस बार, पाँच से भाग देंगे दो बार, दस और दो कितना हो गया, बारह, तो आंसर कितना आएगा, बारह, आंसर कितना आएगा, बारह। क्लियर है ना? क्या मेरी ये बात आपके समझ में आ गई? कर लोगे ऐसे क्वेश्चन, इस बेस पे जो भी क्वेश्चन आएंगे कर लोगे? <clears throat> चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। बताइए सबसे बड़ी भिन्न ज्ञात करो, फाइंड द लार्जेस्ट फ्रैक्शन। बताइए सबसे बड़ी भिन्न बताओ, इसमें सबसे बड़ी भिन्न बताओ, फाइंड द लार्जेस्ट फ्रैक्शन, सबसे बड़ी भिन्न बताओ, सबसे बड़ी भिन्न बताइए, सबसे बड़ी भिन्न बताओ, इसमें सबसे बड़ी भिन्न बताओ। तो आप बताओ, देखो डायरेक्ट एक तो ये है, एक तो मेथड ये है कि सबके डिनोमिनेटर सेम कर लो, फिर जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो बड़ा, जिसका छोटा वो छोटा। बाकी मैं आपको बताया एक तरीका बता रहा हूँ आपको, देखते ही आंसर बताओ। अगर कभी भी प्रॉपर फ्रैक्शन है, कैसी फ्रैक्शन है, अगर कभी भी प्रॉपर फ्रैक्शन है, कैसी फ्रैक्शन है, प्रॉपर, प्रॉपर फ्रैक्शन कैसी होती है, जिनका न्यूमरेटर छोटा होता है डिनोमिनेटर से, जिनका न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से। कभी भी अगर प्रॉपर फ्रैक्शन है ना, तो जो मैं तरीका बता रहा हूँ ना उससे देखते ही आंसर बताओगे। कैसे, मैंने क्या कहा, ऐसे करो, जब कभी प्रॉपर फ्रैक्शन है तो उनके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डिफरेंस देखो, यहाँ कितना है वन, यहाँ डिफरेंस कितना है टू, यहाँ डिफरेंस कितना है टू, और यहाँ डिफरेंस कितना है आपको सर टू। अब इस डिफरेंस से न्यूमरेटर में डिवाइड करो, तो डिवाइड करोगे तो यहाँ कितना आएगा सेवनटीन, यहाँ डिवाइड करोगे तो कितना आएगा टेन पॉइंट फाइव, यहाँ डिवाइड करोगे तो कितना आएगा सिक्स पॉइंट फाइव, और यहाँ डिवाइड करोगे टू पॉइंट फाइव। तो सबसे बड़ा क्या दिखाई दे रहा है सेवनटीन, तो यही सबसे बड़ा होगा। क्या समझ में आया? जल्दी से बताओ, क्या समझ में आई ये बात? आपको बहुत सही समझ आ गया, देखते ही आंसर बता दोगे। क्या इतना पॉसिबल था? क्या ऐसे पॉसिबल था? क्या आप अगर इतनी जल्दी बता पाते? नहीं। मैंने क्या बताया, देखो मैंने आपसे कहा कि भैया एक काम करना है आपको, अगर कभी भी प्रॉपर फ्रैक्शन है तो जिसका न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से, उस समय क्या करना है, इनका डिफरेंस देखना है। तो डिफरेंस यहाँ वन है, यहाँ डिफरेंस टू है, यहाँ डिफरेंस टू है और यहाँ पे भी डिफरेंस टू है। इस डिफरेंस से डिवाइड करना है। डिवाइड किया लगभग कितना आया सेवनटीन, यहाँ डिवाइड किया टेन पॉइंट फाइव, यहाँ डिवाइड किया सिक्स पॉइंट फाइव, यहाँ डिवाइड किया फोर पॉइंट फाइव। सबसे बड़ा क्या दिख रहा है इधर सेवनटीन, तो यही आपका सबसे बड़ा आंसर होगा। यानी सबसे बड़ी फ्रैक्शन भी क्या होगी सत्रह बटे अठारह। क्या होगी सत्रह बटे अठारह। <clears throat> क्या ये बात समझ में आई मेरी? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात समझ में आई? हाँ ना, आप कहो जी सर, कर लोगे ना? तो कभी भी कोई भी फ्रैक्शन आए तो आप डायरेक्ट कर सकते हो, क्लियर है ना, कर सकते हो। बाकी देखो मैंने ये सब कुछ ना बहुत डिटेल में समझाया है आपको, है ना। यही Unacademy के चैनल है let's crack UPSC CSE Hindi, वहाँ डिटेल में मैंने आपको समझा रखा है, जाके आप कर सकते हो। बाकी मैं आपको बताऊं, मेरी जो क्लास होती है ना, अगर प्रॉपर और आपको अच्छे से सारी चीज़ें और डिटेल में पूरा टॉपिक समझना है तो मेरी Unacademy लर्निंग ऐप पर भी क्लास चल रही है। Unacademy लर्निंग ऐप पर भी क्लास चल रही है, लर्निंग ऐप पर क्लास चलती है डेली शाम पाँच बजे। कहाँ चलती हैं? डेली शाम पाँच बजे क्लास रहती है, लाइव क्लास रहती है। आप वहाँ मुझसे कोई भी डाउट पूछ सकते हो, कोई भी क्वेरी अपनी, क्लियर है, साथ में बहुत अच्छे तरह से समझ सकते हो, अपने क्वेश्चंस के आंसर भी आप डिस्कस कर सकते हो, क्लियर है, पोल के माध्यम से क्वेश्चन के आंसर सब कुछ रहता है वहाँ पे। तो आप वहाँ जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखिए, मुझे फॉलो कर लीजिए और वहाँ क्लास लोगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, है ना, पूरा डिटेल में सारी चीज़ें चलेंगी, है ना। चलिए बढ़े हैं क्या, तो ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन, बड़े बड़े क्वेश्चन भी आप देखते ही कर दोगे, क्लियर है, कर लोगे ना। चलो तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस, तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। इसमें बताइए शेषफल क्या होगा, रिमाइंडर क्या होगा। तो जल्दी से देखिए क्वेश्चन, एक बार पढ़िए और आंसर बताओ। आप कहोगे सर बहुत आसान क्वेश्चन है ये तो। मैंने कहा अच्छा देखो हमें क्या करना है, जैसे seven three two three into क्या है nine eight nine eight five three, ठीक है, इंटू क्या है नाइन्टी सिक्स, इसमें डिवाइड देना है हंड्रेड से। हंड्रेड से डिवाइड देंगे, यहाँ ट्वेंटी थ्री रिमाइंडर आएगा, यहाँ फिफ्टी थ्री आएगा और यहाँ माइनस का फोर लिख सकते हो। फिर इनको सबको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके फिर देखना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको नहीं करना, अगर आपको मेरी अप्रोच पता है तो मैं क्या करता हूँ, मैंने कहा भैया आपको क्या करना है, जिस नंबर से कट रहा है पहले काट दो। ये चार से कट रहा है चौबीस बार और ये चार से कट रहा है पच्चीस बार। जिस नंबर से काट रहे हो उसे साइड में लिख दो, क्लियर है, नहीं तो बुरा मान जाएगा, उसे भगा दोगे तो वो बुरा मान जाएगा, है ना। तो साइड में लिख दो, जो भाई साहब यहाँ बैठ जाओ आप जाके, है ना, आपका काम आएगा, अभी अभी आपको उठाया जाएगा, आप रेस्ट करो, है ना। तब तक इन पे काम करवा दो, इन पे काम करवा दो। पच्चीस से अगर तेईस में भाग दोगे तो माइनस का कितना आएगा, दो। पच्चीस से अगर तिरपन दोगे, पच्चीस दूनी पचास प्लस का तीन, यहाँ देंगे पच्चीस एकन पच्चीस और माइनस का एक, माइनस का एक। अगर मैं अब शेषफल पूछूं तो आप कहोगे सर दो तिया छः और माइनस माइनस प्लस, प्लस का कितना आएगा छः। लेकिन जो भाई साहब आपने जो रिश्तेदार उधर बैठा रखे हैं, जो ये रिश्तेदार बैठा रखे हैं, इन्हें बुलाओ, जो कि आ जाओ तुम्हारा काम आ गया। किसमें है, गुणा में चार, तो आंसर क्या आएगा चौबीस शेषफल आएगा। रिमाइंडर कितना आएगा ट्वेंटी फोर। मतलब आपको सर क्या समझ आया, आपने ये समझाया कि अगर कभी भी, अगर कभी भी रिमाइंडर कैसे निकालना है, अगर किसी से संख्या से हम भाग दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, किसी संख्या से हम भाग दे रहे हैं, जैसे सौ से भाग दे रहे हैं और जिस जिस संख्या में दे रहे हैं, पहले हमें देखना है आपस में किसी से कट रही है क्या। हमने कहा हाँ, जिस संख्या से कट रहा है पहले काट देंगे, उसे साइड में लिख लेंगे, साइड में लिख लेंगे। अब हम जब अलग-अलग भाग देंगे, पच्चीस से तेईस में देंगे माइनस का दो, अगर 25 से तिरपन में देंगे तो प्लस का तीन, अगर 25 से छियानवे में यानी कि 24 में, छियानवे तो कट गया, 24 में देंगे तो माइनस का एक, तो तीन दूनी छः और माइनस माइनस प्लस, यानी छः आ गया प्लस का, किसका आ गया, प्लस का छः आ गया, किसका छः आ गया, प्लस का। अब जो ये ना प्लस का जो छः आया ना, अब इसमें किससे गुणा करना है, चार से, क्योंकि हमने ये काट दिया था लेकिन था तो यही, तो चार से गुणा कर दिया, तो वास्तव में शेषफल चौबीस होगा। वास्तव में रिमाइंडर क्या होगा, 24 होगा। वास्तव में रिमाइंडर क्या होगा, 24 होगा। क्लियर है? क्या ये मेरी बात समझ में आई आपके? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात समझ में आई? जल्दी से बताओ, हाँ या ना? हाँ ना, आपको जी सर समझ में आ गया। क्लियर है ना? तो आंसर इसका क्या होगा, 24 होगा। आंसर इसका क्या होगा, 24। क्लियर है? चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बोलिए हाँ या ना, तो बढ़े, यस। तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा। देखो दी गई संख्या के गुणनफल में अंतिम के दो अंक ज्ञात करो, लास्ट के दो डिजिट आपको ज्ञात करने हैं। तो कैसे ज्ञात करेंगे आपको सर लास्ट के दो डिजिट कैसे, यूनिट डिजिट तो पता कर लेंगे अगर इसका यूनिट डिजिट पूछा जाए, लेकिन लास्ट के दो डिजिट कैसे करेंगे। देखो अगर मैं आपसे यूनिट डिजिट पूछूं तो आप डायरेक्ट कर दोगे सर यूनिट डिजिट इसका क्या होगा। देखो यूनिट डिजिट क्या होगा, आप कहोगे सर गुणा कर लो, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है, और फिर पाँच आएगा, पाँच चौक बीस, मतलब यूनिट डिजिट जीरो होगा। तो जीरो यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, ये दोनों तो एलिमिनेट हो गया, तो या तो बी होगा आंसर या सी होगा। क्लियर है? अब आ गई बात कौन सी, दहाई वाली। अब दहाई का अंक क्या होगा, अब देखो मैं बताऊं लास्ट के दो डिजिट कैसे निकालने हैं आपको। एक छोटा सा एग्जाम्पल मुझे बताओ। मैंने कहा कि मैंने कहा अठहत्तर है, इसमें यूनिट डिजिट क्या है, आपको सर आठ है। मैंने कहा ऐसे भी तो पता कर सकते हैं, दस से अठहत्तर में भाग दिया तो रिमाइंडर कितना आया, आपको सर आठ आया। मतलब जो रिमाइंडर होगा वही तो यूनिट डिजिट है, आपको सर कह सकते हैं, बट हमें तो दिखाई दे रहा है यहाँ, ठीक है। लेकिन मैं आपको क्यों बता रहा हूँ ये समझिए। मैंने क्या कहा, अगर आपको एक सौ तैंतीस में आपको देखना है इकाई और दहाई, लास्ट के दो डिजिट देखने हैं, तो लास्ट के दो डिजिट क्या है आपको दिखाई दे रहे हैं सर तीन तीन है। मैंने कहा एक बात बताओ, अगर मैं ऐसे ऐसे भी तो समझ सकता हूँ कि सौ से भाग देने पर जो रिमाइंडर आए वही तो लास्ट के दो डिजिट होंगे। आपको सर हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। जैसे मैंने कहा इक्कीस हजार सात सौ तिरसठ है, इसमें कहा लास्ट के दो डिजिट आपको सिक्सटी थ्री। मैंने कहा ये भी तो कह सकता हूँ इसमें सौ से भाग दे के जो रिमाइंडर आएगा, रिमाइंडर भी क्या आएगा सिक्सटी थ्री, वही तो लास्ट के दो डिजिट होंगे। आपने कहा कह सकते हो। तो बस हो गया काम। क्या काम हो गया, मैंने क्या कहा अब क्या करना है, लास्ट के दो डिजिट निकालने के लिए क्या करना है, इस पूरी संख्या में सौ से भाग देना है और जो शेष फल आएगा वही आंसर होगा।
किससे भाग देना है? सौ से, सौ से भाग देना है और जो शेषफल होगा वही आपका रिमाइंडर होगा। क्लियर है ना? तो देखो भैया, अगर समझो मैंने क्या कहा, अगर इस क्वेश्चन में देखेंगे पचपन, ठीक है, गुणा सत्तावन, क्लियर है, गुणा चौबीस, फिर क्या करेंगे गुणा सात पाँच, फिर तीन तीन, ठीक है। अब मैंने कहा इसमें भाग दो सौ से, जो रिमाइंडर आएगा वही लास्ट के दो डिजिट होंगे। मैंने कहा ठीक है दे दो, आपको सर ठीक है दे दो। अब देने लग रहे होंगे, मैंने कहा सबसे पहले वो नंबर काटो जो कट रहा है। आपको ठीक है सर, ये पाँच से कट रहा है सर कितने बार, ग्यारह बार, और ये पाँच से कट रहा है सर कितने बार, बीस बार, ये चार से कट रहा है सर कितने बार, पाँच बार, और ये चार से कट रहा है छह बार। किस किस से काट दिया? आप कहोगे सर पाँच से काटा था, चार से, मतलब बीस से काट दिया। जिससे काटते हैं उसे अलग रख देते हैं ना, वो आपके रिलेटिव है, इन्हें भगाना ही नहीं है, इन्हें भगाना नहीं है, ये आपके ही परिवार के लोग हैं ना, इन्हें बाद में लेके आना है। अभी बोल दो क्योंकि आपका बिस्तर लग गया, अभी आप बाद में थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, है ना, बाद में काम आएगा आपका, है ना। चलो तो जो काटते हैं उन्हें साइड में बिठा देते हैं, बाद में इनका यूज करेंगे ना। चलो अब अब ग्यारह देखेंगे, पाँच से भाग दो ग्यारह में, पाँच से ग्यारह में भाग देंगे, पाँच दूनी दस, प्लस का कितना आ गया एक, सत्तावन में देंगे तो माइनस का क्या आएगा, प्लस का दो आएगा, पचपन पचपन में चला जाएगा, प्लस का दो आएगा, छह में भाग देंगे पाँच चिकन पाँच, प्लस का एक आएगा, तैतीस में भाग देंगे तो प्लस का तीन आएगा, प्लस का तीन आएगा, क्योंकि पाँच की विभाज्यता का नियम क्या कहता है आपको सर, पाँच की विभाज्यता का नियम कहता है कि लास्ट की एक डिजिट में पाँच का भाग जाना चाहिए, या लास्ट की एक डिजिट या तो जीरो हो या पाँच हो। क्लियर है? तो हमने देखा ग्यारह में भाग दिया तो प्लस का वन, ठीक है, देखो ग्यारह में भाग दिया तो क्या आ रहा है, ग्यारह में भाग दिया तो क्या आ रहा है, प्लस वन, ग्यारह में प्लस वन, सत्तावन में दिया प्लस दो, ठीक है, छह में दिया प्लस वन और यहाँ प्लस तीन, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, तीन एकन तीन और तीन दूनी छह और छह एकन छह, मतलब कितना हो गया छह। लेकिन भाई साहब छह तो हो गया, जैसे दो एकन दो, दो एकन दो और तीन दूनी छह, लेकिन आपको पता है, हमें क्या पता है कि हमें पहले से जो रिश्तेदार बैठे हैं उन्हें बुलाना है, पाँच चौक बीस, इन्हें बुलाओ मिला दो तो छः या एक सौ बीस आ गया। तो क्या रिमाइंडर एक सौ बीस हो सकता है? नहीं, मैंने कहा सौ से ज़्यादा नहीं हो सकता जब सौ से भाग दे रहे हैं। सौ में अगर एक सौ बीस से फिर भाग देंगे तो लास्ट में क्या आएगा, बीस। तो बीस जो रिमाइंडर है वही लास्ट के दो डिजिट हैं, और लास्ट के दो डिजिट क्या हो जाएंगे, दो और जीरो। आंसर क्या आएगा, बी आएगा। आंसर क्या आएगा, बी आएगा। क्या मेरी बात समझ पाए आप? क्या समझ पाए, हाँ या ना? थोड़ा सा लॉजिक है, अगर लास्ट के दो डिजिट कभी कभी निकाल लेना आपको, तो आपने क्या करना है, सौ से डिवाइड करके जो रिमाइंडर आएगा, जो रिमाइंडर आएगा वही लास्ट के दो डिजिट होंगे, वही लास्ट के दो डिजिट होंगे। क्लियर है?
क्या इतनी बात समझ में आ गई? क्लियर है ना? तो हमने क्या किया था, यहाँ पहले काटे, किससे कट रहे थे, 20 से कट गए, क्लियर है। और बाद में जब रिमाइंडर निकाल के देखा 6 आ रहा है, लेकिन 6 को 20 में गुना करेंगे तो वास्तव में रिमाइंडर कितना है, 120। 120 ये 100 से बड़ा है, इसलिए 100 से फिर भाग दिया, 100 एकन 100, और रिमाइंडर कितना आ गया, 20 आ गया। रिमाइंडर कितना आ गया, 20 आ गया। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात आपके समझ में आई? क्लियर है ना? तो कर लोगे ऐसे क्वेश्चन, हो जाएंगे ना, कोई दिक्कत नहीं होगी। वेरी गुड। चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, बताइए आंसर। तो आ, ये डेसिमल फ्रैक्शन का आ गया ना, तो जल्दी से बताओ आंसर क्या आने वाला है। यहाँ आपको मैं बता रहा हूँ बार लग रहा है, देखो मैंने क्या कहा, देखो समझा देता हूं मैं आपको। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है ये, देखो क्वेश्चन क्या है, दशमलव पाँच सात पर बार, इसे भिन्न में बदलना है, इसे किस में बदलना है, फ्रैक्शन में बदलना है। तो कभी भी अगर आप फ्रैक्शन में बदलते हो, तो मैंने अभी अभी पीछे बताया था कि अगर ये ऐसे होता दशमलव पाँच सात पे पूरा बार, अगर ऐसे होता तो सेकंड लगती एक, आप आंसर बता देते क्या हो जाएगा सर, सत्तावन बटे निन्यानवे, ठीक है। लेकिन ये ऐसे नहीं है, ऐसे है, क्वेश्चन ऐसे है। तो जब क्वेश्चन ऐसे है तो ऐसे क्वेश्चनों को कैसे करेंगे, ऐसे क्वेश्चन के लिए क्या करेंगे, देखो समझो मैंने क्या कहा, अगर दशमलव से बाद में कुछ संख्या है जिन पे बार नहीं है और उसमें कुछ संख्या ऐसी है जिन पे बार है, तो क्या करेंगे, डायरेक्ट कैसे करेंगे, पहले लिखेंगे पूरी संख्या, पहले लिखते हैं पूरी संख्या, जिस पे बार नहीं है उसे घटा देते हैं, बार किस पे नहीं है, पांच पे, उसे घटा देंगे, ठीक है। जितने नंबर पर बार है, बार कितने नंबर पे, एक पे, तो उतना नंबर लिख देंगे। क्या लिख दिया यहाँ, जितने नंबर पे बार है, सॉरी जितने नंबर पे बार है उतने नौ लिख देंगे। तो कितने नंबर पे बार है, एक पे, तो एक नौ आएगा। और जितने पे बार नहीं है उतनी जीरो आएंगी, जितने पे बार नहीं है उतनी जीरो आएंगी। तो आप कहोगे सर क्या आएगा, आप सत्तावन में से पांच घटाओगे बावन, और बावन बटे नब्बे, यही आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा, फिफ्टी टू अपॉन नाइनटी, ये आंसर आएगा। क्लियर है आपको? एक बार और समझाओ, मैंने कहा देखो समझो समझो भाई साहब, मैंने आपसे कहा दशमलव पाँच सात पर बार, दशमलव पाँच सात पर बार है, किस पे बार है, सात पे बार है, क्लियर है। तो हमने क्या कहा आपसे, हमने ये कहा आपसे, देखो हमने क्या कहा आपसे, हमने ये कहा दशमलव पाँच सात पर बार, सात पर बार है। तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे सर सिंपल एक काम करिए सर। मैंने कहा क्या काम किया, आप कहोगे एक काम करिए, मैंने हाँ, कि आप ना पहले पूरी संख्या लिखो, तो पहले पूरी संख्या लिख ली, जिस पे बार नहीं है उसे उड़ा दो, मतलब घटा दो। क्लियर है। नीचे अपॉन में क्या आएगा आपको, पहले क्या आएगा, जितने नंबर पे बार है उतने नौ आएंगे, तो बार कितने नंबर पे, एक पे, तो एक क्या आएगा नौ, नौ एक आएगा। जितने नंबर पर बार नहीं है उतने जीरो आएंगे, तो बिना बार का कितना है एक, उतनी जीरो आएंगे, तो आंसर क्या आएगा बावन बटे नब्बे। आंसर क्या आएगा बावन बटे नब्बे। क्लियर है। तो ये डेसिमल फ्रैक्शन का क्वेश्चन है, आप कर सकते हो। क्लियर है ना, कर सकते हो ना। रिकरिंग डिजिट का नंबर है, ये कर सकते हो, क्वेश्चन है, कर सकते हो, कर सकते हो ना। क्लियर है। तो मैंने पूरा टॉपिक ये बहुत अच्छे स्तर से समझाया आपको, है ना। तो आप सर्च कर लीजिएगा, मेरा नाम सर्च करके यहाँ आपको टॉपिक मिल जाएंगे, तो कंप्लीट कर लीजिए, है ना। साल खत्म कर, करते करते इन्हें तो खत्म कर लो ना, है ना। तो इतना रिवीजन कर लो, है ना। हाँ, फिर ना आपके लिए बहुत अच्छे स्तर से अब आ, टारगेट करते हुए 2021 को अब और सारे कोर्सेज मतलब जो स्टार्ट किए जाएंगे आपको टारगेट करके किए जाएंगे, है ना। प्रॉपर सीरीज में सारी चीज़ें चलेंगी, बस आप प्रैक्टिस रिवीजन बरकरार करते रहिए, है ना। Unacademy लर्निंग ऐप पर भी प्रॉपर तरीके से चल रही हैं चीज़ें, यहाँ पर भी चलेंगी, तो बस आप करते रहिए, ठीक है ना। बस आपको प्रैक्टिस और रिवीजन करते रहना मेरे साथ में, ठीक है। ओके, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, उसी पैटर्न का क्वेश्चन है। जल्दी से इसका तो जवाब मुझे चाहिए सबसे, इसका जवाब चाहिए सबसे, जल्दी से बताओ क्वेश्चन क्या है। मैं दिखा देता हूँ, कहीं आपको ऐसा हो सकता है ना दिखाई दे रहा हो। तो क्वेश्चन है two point two point two seven और सेवन पर बार, ये दिखाई दे रहा है point two point two seven और सेवन पर बार है। जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताइए आंसर क्या आएगा। आप बोलिए क्या आंसर आने वाला है। आप कहोगे सर बहुत सिंपल है, अब तो उड़ा देंगे इस सवाल को। कैसे उड़ा देंगे, करिए जल्दी से, मुझे बताओ आंसर क्या आएगा। आप कहोगे सर सिंपल है। देखो देखो इस क्वेश्चन को मैंने क्या कहा, समझो। मैंने कहा इसे ऐसे लिख सकते हो क्या, two plus point two seven पे बार। आपको जी सर। अब इसके लिए मैंने क्या बताया, इसके लिए क्या बताया, इसके लिए बताया पहले सत्ताईस लिखेंगे, माइनस दो लिख दिया जिस पे बार नहीं है। क्या बताया, पहले पूरी संख्या, उसमें से क्या घटाएंगे जिस पे बार नहीं है। जीरो कितने आएंगे, पहले नौ कितने आएंगे जिस पे बार है, तो नौ कितने आएंगे एक, और जीरो कितने आएंगे एक। तो आप कहोगे सर इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं सर कितना, पच्चीस बटे नब्बे लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते? आपको जी सर पच्चीस बटे नब्बे लिख सकते हैं। और इसे क्या लिख सकते हो, पाँच से काटोगे पांच बार और पांच से काटोगे अठारह बार, तो इसे पाँच बटे अठारह, यानी ये क्या हो गया दो सही पाँच बटे अठारह। या फिर और ऐसे लिखो अठारह दूनी छत्तीस और पाँच कितना होगा इकतालीस बटे अठारह। तो आंसर क्या आएगा इकतालीस बटे अठारह। आंसर क्या आएगा इकतालीस बटे अठारह। क्लियर है।
क्या ये बात मेरी समझ में आई आपके? क्या इतनी बात आपके समझ में आई? जल्दी से बताओ, कर लोगे क्या ऐसे क्वेश्चन? हाँ ना, हो जाएंगे ना, वेरी गुड। चलो मैं समझाता हूँ एक बार और। मैंने क्या किया, देखो मैंने क्या किया समझो। देखिए भाई साहब क्या किया हमने, हमने कहा पहले से लिखोगे टू, ठीक है, प्लस पॉइंट टू सेवन पर बार, क्या लिखोगे पॉइंट टू सेवन पर बार, यानी टू सेवन पे बार नहीं है, केवल सेवन पे बार है, केवल सेवन पे बार है। तो मैंने क्या कहा, इसे चेंज कैसे करेंगे, पहले पूरी संख्या लिखेंगे, लिख दिया, उसमें से वो घटाएंगे जिस पे बार नहीं है, तो दो घटा दिया, ठीक है, नौ उतने आएंगे जितने पे बार है, तो एक नौ आएगा, क्लियर है। जीरो उतनी आएंगी जितने पे बार नहीं है, तो एक जीरो आ गई। तो आप कहोगे सर पच्चीस बटे नब्बे, और पच्चीस बटे नब्बे यानी कितना हो गया, पाँच से पाँच बार कट गया, पाँच से कटने बार अठारह, पाँच बटे अठारह। तो इसे जोड़ेंगे दो प्लस पाँच बटे अठारह, तो अठारह दूनी छत्तीस और पाँच इकतालीस बटे अठारह। तो आंसर क्या आएगा, फोर्टी वन अपॉन एटीन। क्या आएगा, forty one upon eighteen, clear है। तो आंसर जो होने वाला है वो है फोर्टी वन अपॉन एटीन, यही आंसर आएगा, क्लियर है। तो हो जाएंगे कि भाई साहब आज से आपके ऐसे क्वेश्चन कर लोगे ना, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। जी सर बिल्कुल हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। तो ये आपका प्रैक्टिस सेशन चल रहा है और मुझे उम्मीद है देखो बहुत बेनिफिट होने वाला है इससे, क्लियर है। क्या बेनिफिट होने वाला है, अगर आपने पढ़ा है तो भी आपके दिमाग में सारे कंसेप्ट चल रहे होंगे, अगर नहीं भी पढ़ा तो आपको एक अप्रोच मिल रही होगी कि सर हाँ अच्छा ऐसे करने हैं हमें, ऐसे क्वेश्चन, क्लियर है, इस तरह से करने हैं, और फिर बाकी जाके कंप्लीट सिलेबस आपको यहाँ दिखाई दे रहा है तो कंप्लीट जाके वहां से पढ़ सकते हो, क्लियर है, वहां से भी पढ़ सकते हो आप, क्लियर है। चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस ओके, तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। बढ़िया क्वेश्चन है, डिविजिबिलिटी का उत्तरोत्तर, जल्दी से बताओ सक्सेसिवली। तो ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है फिर आंसर बताना है, पहले ध्यान से प्रश्न पढ़ना है और फिर आपको आंसर बताना है। देखिए मैं आपको इस क्वेश्चन को समझाता हूं, क्या है प्रश्न। किसी संख्या को तीन, पांच और आठ से उत्तरोत्तर भाग देने पर, उत्तरोत्तर भाग देने पर, भाग देने पर, यहां भाग देने पर, भाग करने पर शेषफल क्रमशः एक, चार, सात प्राप्त होते हैं। शेषफल क्रमशः एक, चार, सात प्राप्त होते हैं, है ना। यदि भाजकों का क्रम उलट दिया जाए तो शेषफल क्रमशः क्या होंगे, शेषफल क्रमशः होंगे क्या। अब आपको सर ये तो कुछ ज्यादा है, हम ही उलट गए इसमें तो <laughs> हम ही उलट गए, दिमाग उलट गया, क्या करें इसमें। देखो इसका उत्तरोत्तर का मैंने क्या बताया, उत्तरोत्तर का मतलब जैसे किसी में भाग देंगे जो उसका भागफल आएगा फिर उसके भागफल में भाग देंगे, फिर जो उसका भागफल आएगा उसमें भाग देंगे। डायरेक्ट करने का तरीका क्या बताया मैंने, देखो हमें क्या देखा, एक तरफ क्या लिखना है भाजक।
भाजक कितने कितने हैं, आपने देखा पहला भाजक क्या है, पहले तीन से भाग दिया, फिर किससे दिया, पांच से भाग दिया और फिर आठ से दिया। दूसरी साइड क्या लिखेंगे, शेषफल। दूसरी साइड क्या लिखेंगे, शेषफल। शेषफल कितना, एक है, चार है और यहाँ सात है। किसी संख्या में, अब इसमें उसमें अंत, अंतिम वाला क्या नहीं दिया, किसी संख्या में तीन पांच आठ से उत्तरोत्तर भाग करने पर शेषफल एक चार सात प्राप्त होते हैं। यदि भाजकों का क्रम उलट दिया जाए तो शेषफल क्या होंगे, ठीक है। ऐसा कोई स्मॉलेस्ट नंबर होगा, इसमें अंतिम भागफल नहीं दिया। जहां कहीं अगर अंतिम भागफल नहीं दिया तो वहां आप एक मान लिया करो। अगर अंतिम भागफल नहीं दिया है ना तो एक मान लो। अंतिम भागफल मतलब अंतिम अगर आपको क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन नहीं दिया तो वहां एक मानना है। क्या मानना है, एक। अब आपको क्या करना है, देखो भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल, मतलब इधर मल्टीप्लाई इधर प्लस, आठ एकन आठ, आठ सात कितना हो गया पंद्रह, ठीक है, फिफ्टीन हो गया, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पिचहत्तर और चार कितना हो गया, ये हो गया सेवेंटी नाइन, ठीक है। अब यहाँ seventy nine into three plus one करना है तो आपका हो गया नौ तीस सत्ताईस और एक अट्ठाईस, सात तीन इक्कीस, इक्कीस और दो कितना हो गया तेईस। यानी ये संख्या अगर पूछी जाती कि वो संख्या कितनी है तो आंसर क्या आता, दो सौ अड़तीस। अगर मैं आपसे संख्या पूछता कि वो संख्या कितनी है तो आप कहोगे सर दो सौ अड़तीस है। कितना है, दो सौ अड़तीस। क्या समझ में आया मैंने क्या कहा? देखो मैंने क्या कहा, इधर लिख लिए भाजक, इधर लिख लिए शेषफल, लास्ट में क्वेश्चन दे रखा है तो आप लिख लेना, नहीं दे रखा तो एक मान लेना है। तो देखो आठ एकन आठ, इंटू और प्लस, इंटू और प्लस, गेम खेलना है, पहले इंटू फिर प्लस, फिर गेम खेलना है इंटू फिर प्लस, आठ एकन आठ, आठ और सात कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पिचहत्तर और चार कितना हो गया उनासी, उनासी गुणा तीन करोगे नौ तीस सत्ताईस और एक अट्ठाईस, और तीन सात इक्कीस, इक्कीस और दो कितना हो गया तेईस, यानी दो सौ अड़तीस हो गया। संख्या क्या हो गई दो सौ अड़तीस। संख्या क्या हो गई दो सौ अड़तीस। अगर मैं पूछता कि वो संख्या क्या है तो आंसर क्या आता दो सौ अड़तीस होता, लेकिन संख्या नहीं पूछी। मैंने कहा भाग देने का क्रम उलट दिया जाए, मतलब कि भैया अब दो सौ अड़तीस में हमें ऐसे भाग देना है। कैसे भाग देना है, दो सौ अड़तीस में ऐसे भाग देना है कि इनके क्रम उलटने हैं। क्या उलटने, क्रम। जैसे पहले क्या आएगा, पहले आठ आएगा, फिर क्या आएगा, फिर क्या आएगा पांच आएगा, फिर क्या आएगा आपको सर, फिर क्या आएगा, फिर इसके बाद में तीन आएगा। क्रम उलट दिए तो बस दे दो भाग। आपको अच्छा ऐसे करना था, मैंने हाँ, तो जब देना है देखो आठ से भाग दो, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस होता है, आठ दूनी सोलह, यहाँ से सात आ गया, फिर आ गया नौ आठ बहत्तर, बहत्तर और शेषफल कितना आएगा छः, शेषफल कितना आएगा छः, ठीक है। फिर पाँच से भाग देंगे पचम पच्चीस और शेषफल कितना आएगा चार, फिर तीन एकन तीन और शेषफल कितना आएगा दो, तो आंसर क्या आएगा छः चार दा, छः चार दो, तो आंसर क्या आएगा बी आएगा छः चार दो, आंसर क्या आएगा छः चार दो। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है ना? तो समझ में आ गई ये बात मेरी। तो उत्तरोत्तर का मतलब क्या है कि जो उत्तर मतलब जो भागफल आए उसमें भाग देना, फिर जो भागफल आए उसमें भाग देना है। क्लियर है?
तो इतनी चीज़ें आपकी समझ में आ गई, पहुंच गई आप तक, कर लोगे ना ऐसे क्वेश्चन, हो जाएंगे ना? वेरी गुड, वेरी गुड। चलो ठीक है, देखो एक बार फिर समझ लो, है ना, जिनकी जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे इस अप्रोच को तो उनका थोड़ा सा फ्यूज उड़ रहे होंगे ना, ना कैसे करते हैं। देखो समझो, मैंने क्या कहा, तीन पाँच और आठ से भाग देते हैं, तीन पाँच आठ से भाग दिया, शेषफल एक चार सात आया, इधर भागफल, इधर भाजक, इधर शेषफल। अंतिम लास्ट जो क्वेश्चन है क्या मान लिया, अगर नहीं दे रखा तो वन मान लेना है, नहीं दे रखा तो क्या मान लेना है, वन। तो देखो एट इंटू वन कितना हो गया, एट इंटू वन कितना है, sorry eight into one plus seven तो कितना है फिफ्टीन, तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर और चार उनासी, उनासी गुणा तीन प्लस एक दो सौ अड़तीस। अब ये संख्या अगर पूछता तो दो सौ अड़तीस आंसर होता, कहीं कहीं संख्या पूछता है कि वो संख्या क्या है, कि वो भाज्य क्या है, वो संख्या क्या था, तो आंसर क्या हो जाता है दो सौ अड़तीस। लेकिन इस सवाल में क्या दिया है, इस सवाल में पूछा है कि भैया अगर इस दो सौ अड़तीस में किस किस से भाग देता, आठ से, पाँच से और तीन से। तो आठ से भाग देंगे तो आठ दूनी सोलह, फिर कितना हो गया यहाँ से आठ, आठ नौ बहत्तर, कितना शेषफल छः। पाँच से भाग देंगे पचम पच्चीस, शेषफल चार, यहाँ तीन से भाग देंगे तीन एकम तीन और शेषफल दो, तो छः चार दो कितना आएगा छः चार दो। तो आंसर क्या आएगा छः चार दो, आंसर क्या आएगा छः चार दो। क्लियर है? तो इसका जो आंसर रहने वाला है ना वो क्या रहने वाला है छः चार दो। क्या आंसर रहने वाला है छः चार दो। क्लियर है? क्या ये मेरी बात आप तक पहुंच गई? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात पहुंच गई? तो कर लोगे ऐसे क्वेश्चन? बिल्कुल। तो इसका बिल्कुल सही जवाब होने वाला है छः चार दो है। क्लियर है? बाकी ये टॉपिक मैंने आपको पूरा यहाँ Unacademy लर्निंग ऐप पर भी पढ़ा, यहाँ पर पढ़ाया, यूट्यूब सेशन पर, है ना, तो यूट्यूब पे पढ़ा हुआ है, आप देख लीजिएगा। क्लियर है? Let's crack UPSC CSE Hindi वाले चैनल पे, वहाँ आप जाके देखिएगा, पूरा डिटेल में टॉपिक मिल जाएगा आपको। ठीक है, समझ में आई मेरी बात? क्लियर है? चलो तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए। वाओ, ये रिमाइंडर थ्योरम से रिमाइंडर का क्वेश्चन है, सेकंड लगेंगी एक और आंसर आ भी गया होगा बहुत सारे बच्चों का, जब कर रहे होंगे ना उस समय आंसर भी दे रहे होंगे आप, है ना, जिस समय आप इस क्वेश्चन को कर रहे होंगे उस समय इतनी देर में आंसर आ गया होगा, है ना। तो नेगेटिव रिमाइंडर के कॉन्सेप्ट से आप कर सकते हो और आंसर इसका दे सकते हो। क्लियर है ना? देखिए भैया कैसे करना है, जल्दी से आप आंसर बताना है और देखना है क्वेश्चन को और आंसर बताना है। देखो अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन का आंसर आप आराम से दे सकते हो। मैंने क्या कहा समझो, मैंने कहा भैया समझो, बोला आप समझाओ सर समझाओ। देखो पंद्रह की पावर कितना है, पंद्रह की पावर इक्कीस है।
इसमें भाग देना है सोलह से, बहुत आसान है। मैंने कहा अगर सोलह से पंद्रह में देना होता तो आपको सर माइनस का वन आता, कितना आता? माइनस का वन, कितना आता? माइनस का वन। और ये माइनस वन की पावर कितना है? इक्कीस, तो माइनस वन की पावर इक्कीस है। अगर माइनस वन की पावर कोई ऑड नंबर है तो हमेशा नेगेटिव होगा, तो आंसर क्या होता? Minus one. क्या तुमने शेषफल कभी माइनस में देखा है? क्या आपने कभी शेषफल लिखा हुआ माइनस में देखा है? आप कहोगे नहीं सर। तो शेषफल पॉजिटिव कैसा होगा? आपको भाजक में से जोड़ दो, तो सोलह माइनस वन, तो आंसर कितना आएगा? पंद्रह। आंसर कितना आएगा? पंद्रह। यानी वो शेषफल क्या होगा? पंद्रह। रिमाइंडर क्या होगा? पंद्रह। क्लियर है? क्या ये मेरी बात समझ में आई आपको? क्या इतनी बात आपके समझ में आई? क्लियर है? चलो, मैंने क्या कहा भैया, नेगेटिव रिमाइंडर का कंसेप्ट समझाया था ना अभी आपको? हाँ सर समझाया था। देखो पंद्रह है, पंद्रह की पावर कितनी है? इक्कीस। क्लियर है? अब इसमें अगर सोलह से भाग दिया, किससे भाग दिया? सोलह से, तो सोलह से अगर पंद्रह में देंगे, सोलह एकन सोलह, तो माइनस का कितना है? वन, माइनस का कितना है? वन, और माइनस वन की पावर ट्वेंटी वन है, तो माइनस वन की पावर ट्वेंटी वन, यानी ये आंसर क्या आएगा? माइनस वन आएगा। आंसर क्या आएगा? Minus one. Clear है? लेकिन आंसर हमेशा नेगेटिव नहीं होता, क्या आता है? हमेशा पॉजिटिव। तो देखो सोलह में अगर माइनस वन करोगे तो आंसर क्या आएगा? आंसर क्या आएगा? आंसर क्या आएगा? पंद्रह। और यही आपका आंसर होगा, यही आपका आंसर होगा, यही आपका आंसर होगा। सेकंड में कर दोगे आप, सेकंड लगेंगे दो, आंसर होगा आपके पास। क्लियर है? हाँ, तो बहुत सारी अप्रोच से क्वेश्चन आते हैं इसमें, रिमाइंडर थ्योरम में बहुत सारे पैटर्न के क्वेश्चन आते हैं, मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन कराए भी हैं, कई सारी थ्योरम है इसमें, है ना, विल्सन थ्योरम, बहुत सारी थ्योरम है वो भी हैं। क्लियर है? तो इसे डिटेल में आप पढ़ सकते हो। ठीक है, चलो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या बढ़े आपको? जी सर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, बताइए क्वेश्चन का आंसर। चलिए एक रहा है, जब सात की पावर उन्नीस प्लस दो को छह से विभाजित किया जाए तब शेषफल होगा, तब उस समय शेषफल क्या होगा? आपको सिंपल है, कैसे देखो, और आंसर सब लोग कमेंट किया करो, है ना, आंसर सब लोग बताया करो, सब लोग आंसर बताया करो। देखो मैंने क्या कहा समझो, सात की पावर कितना है? उन्नीस, सात की पावर कितना है? उन्नीस, सात की पावर उन्नीस है, प्लस कितना है? दो। इसमें भाग किससे देना है? भाग किससे देना है आपको? सर छह से भाग देना है। किससे भाग देना है? छह से भाग देना है, है ना। तो देखो छह से अगर भाग दोगे, छह से अगर सात में भाग देंगे तो यहाँ से कितना आएगा? माइनस का वन या प्लस का वन, प्लस का वन, यहाँ से प्लस का वन। और अगर इसमें अगर दो में भाग देंगे छह से तो यहाँ से कितना आएगा? प्लस का दो। तो देखो वन की पावर अगर कुछ भी हो तो आंसर वन होता है, एक की पावर उन्नीस है तो एक हो गया। क्लियर है? यहाँ से अगर दो में देंगे तो दो हो गया, दो और एक कितना हो गया? तीन। तो आंसर कितना होगा? रिमाइंडर तीन होगा। रिमाइंडर कितना होगा? तीन होगा। क्या मेरी बात समझ में आई आपके? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात आपके समझ में आ गई? क्लियर है ना?
हो जाएंगे क्या ऐसे क्वेश्चन? आपको सर बहुत आसानी से हो जाएंगे, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, हम कर लेंगे, है ना। कर लोगे ना आप? आपको जी सर बिल्कुल कर पाएंगे, है ना। कर पाओगे क्या? चलिए जल्दी से बताओ, इतना क्वेश्चन कर पाओगे? आपको जी सर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोनो दिक्कत नहीं होने वाली है। किसी को कोई दिक्कत होने वाली है क्या? नहीं होने वाली। चलिए बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होने वाला है। देखो एक बार समझा देता हूँ मुझे, है ना, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो फर्स्ट टाइम ले रहे होंगे। देखो मैंने कहा सात की पावर कितना है उन्नीस, सात की पावर कितना है उन्नीस। अगर सात की पावर उन्नीस है, अगर छः से सात में भाग देंगे तो प्लस का वन, उसकी पावर उन्नीस, तो प्लस वन की पावर कुछ भी हो प्लस वन ही होगा, तो यहाँ प्लस वन होगा। और यहाँ कितना है टू, और टू में अगर सिक्स से डिवाइड करेंगे तो सर रिमाइंडर टू ही होगा, तो ये प्लस का साइन है इसलिए जोड़ दिया, तो दो में एक जोड़ दिया तो आंसर क्या आएगा तीन आएगा। आंसर क्या आएगा तीन आएगा। यही आपका आंसर है, तो आंसर क्या रहेगा तीन रहेगा। क्लियर है क्या? मेरी बात समझ में आई आपको? क्लियर है ना इतना? चलिए बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा है और बताइए आंसर क्या होने वाला है। बहुत ही प्यारा सुंदर सा क्वेश्चन है, थोड़ी सी अप्रोच है इसमें, और बताओ आंसर क्या होगा। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, बोलिए आंसर क्या होने वाला है। देखो प्रश्न में क्या कहा गया, आप कहोगे सर क्या कहा गया आप ही बता दीजिए। हमने कहा कि छः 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 कितने बार है, एक सौ चौंतीस बार, छः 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 छः, और ऐसे कितने बार है वन थर्टी फोर टाइम्स है। कितने टाइम्स है one thirty four times, six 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 ही रिपीट हो रहा है। अब अगर पता हो आपको, अगर अगर पता हो आपको, तो मैंने आपको एक छोटी सी चीज बताई थी। आपको क्या बताई थी कि अगर हमने आपको एक छोटी सी चीज बताई, कोई तीन डिजिट का नंबर है, इस पे बेस क्वेश्चन भी आया है सी सेट में, कोई तीन डिजिट का नंबर है जैसे ए बी सी, और इसे रिपीट करके अगर छह डिजिट का बना दिया जाए, ए बी सी कर दिया जाए, छह डिजिट का नंबर बन गया, तो ये हमेशा किससे डिवाइड होगा? आप कहोगे सर हमेशा प्राइम नंबर कौन कौन से, सात से भी होगा, ग्यारह से होगा और तेरह से होगा। क्लियर है? सात ग्यारह तेरह इन तीनों प्राइम नंबर से होगा। क्लियर है? इनके साथ बहुत सारी संख्याएं जैसे एक हज़ार एक से भी विभाजित होगा, सात गुना ग्यारह सतहत्तर से भी हो जाएगा ना, सेवेंटी सेवन से हो जाएगा, ग्यारह गुना तेरह एक सौ तैंतालीस से भी हो जाएगा ना, तेरह सत्ते इक्यानवे से भी हो जाएगा, है ना। तो देखो हमने क्या कहा, अगर कोई तीन डिजिट की नंबर है उसे रिपीट करके अगर छह डिजिट का बना दिया जाए तो सात ग्यारह तेरह इनसे तो विभाजित होगा, होगा ना आपका वो चीज सर होगा। ये अप्रोच मैंने डिविजिबिलिटी में आपको समझाया था ना। देखो अगर ये समझाया तो देखो छः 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 तीन बार है और ये छः मतलब छह बार जो मिल जाएंगे, छह बार अगर देखे जाएंगे, छह बार, जैसे ही छह बार पे जितने छह बार का एक जोड़ा, एक जोड़ा कितने बार का, छह बार का, मतलब छह बार में ये पूरा पूरा तेरह से विभाजित हो जाएगा। और लिखा कितने बार है ये एक सौ बार। इसमें छः छः के कितने जोड़े बनेंगे? आपको वो छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, फिर यहाँ से चौदह हो गया, छः दूनी बारह। तो आप देखो रिमाइंडर क्या बचेगा, यानी आपको वो दो बचेंगे, मतलब दो छः छः बचेंगे, मतलब दो छः छः के बचेंगे, मतलब छियासठ बचेगा। तो छियासठ में तेरह से भाग देंगे, तेरह पंजे पैंसठ, और रिमाइंडर कितना आएगा? एक आएगा। रिमाइंडर कितना आएगा? एक आएगा। बिल्कुल आंसर क्या आएगा? एक आएगा। बस हो गया काम। आपको अच्छा सर इतना ही आसान था? हाँ इतना आसान था, समझ रहे हो ना? बस आपको लॉजिक समझना था इसका, और जो लॉजिक आपको मिल चुका है, इसका लॉजिक समझना था और ये लॉजिक आप तक पहुंच गया है, ठीक है ना? क्लियर है, समझ गए आप? तो मुझे उम्मीद है इसका लॉजिक आप तक पहुंच गया और आप इसे बहुत अच्छे स्तर से जान चुके हो, जान चुके हो ना? चलो ठीक है, बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, और बताइए, चलो एक बार इसी को समझा देता हूँ। मैंने क्या कहा था, कोई तीन अंकों का डिजिट, यानी तीन डिजिट का कोई नंबर है, तीन डिजिट का अगर कोई नंबर है और ये किस, ये अगर कोई तीन डिजिट का अगर नंबर दिया है, कितने डिजिट का है? तीन। ये जो तीन डिजिट का नंबर है ना, <clears throat> अगर इसे हमने रिपीट करके छः डिजिट का बना दिया, कितने डिजिट का बना दिया? तीन डिजिट के नंबर को अगर छः डिजिट का नंबर अगर बना दिया तो ये हमेशा सात, ग्यारह और तेरह से विभाजित होगा, डिविजिबल होगा। तो मैंने क्या कहा, अगर six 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 three time है, अगर इसे सिक्स टाइम कर दूँ, कितने टाइम कर दूं? सिक्स टाइम, तो ये हमेशा तेरह से विभाजित होगा। तो आपको देखना छः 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 से कितने जोड़े बन रहे हैं, हमें जोड़े से मतलब नहीं, हमें देखना बाद में कितना बच रहा है। तो एक सौ चौंतीस में अगर छः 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 के जोड़े निकाल दिए जाए, सारे जोड़े निकाल दिए जाए, तो देखो छः से भाग दोगे, छः दूनी बारह, फिर चौदह बनेगा, छः दूनी बारह, रिमाइंडर कितना आएगा? दो। रिमाइंडर दो मतलब दो बचेंगे छः, छः कितने बचेंगे? दो, छः कितने बचेंगे? दो, छः कितने बचेंगे आपको सर? दो बचेंगे। दो बचेंगे मतलब इस छियासठ बचेगा। छियासठ में अगर तेरह से भाग देंगे, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह पंजे पैंसठ, और रिमाइंडर कितना आएगा? एक। तो आंसर क्या आएगा? एक आएगा। आंसर क्या आएगा आपको सर? वन आएगा। क्लियर है क्या? क्या ये बात मेरी आपके समझ में आई? तो आंसर क्या होने वाला है? वन होने वाला है। क्लियर है ना, समझ गए ना आप? तो आपको जी सर सब समझ में आ गया। क्लियर है? यस। तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो सारी अप्रोच आपके दिमाग में होंगी ना, मैं इसीलिए आपको रिवीजन भी कराता हूँ, इसीलिए प्रैक्टिस भी कराता हूँ, इसलिए कॉन्सेप्ट भी क्लियर रहता है ना। टॉपिक तो होते ही होते हैं, लेकिन बाद में रिवीजन भी कराना पड़ता है ना। हाँ, कहीं आप भूल तो गई नहीं हो, है? चलो ठीक है, बढ़े। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। अभी उसी बेस पे क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। मैंने इस बेस को थोड़ा सा अभी पीछे समझाया था, जल्दी से आंसर बताओ क्या होने वाला है। अभी मैंने आपको समझाया था, आंसर बताइए क्या होने वाला है इस क्वेश्चन का। आपको सर सिंपल सा क्वेश्चन है, हम तो उड़ा देंगे इस सवाल को, हम तो उड़ा देंगे इस सवाल को। क्लियर है ना? तो इसे मैंने आपको अभी समझाया था, पीछे समझाया था ना।
मैंने क्या समझाया था, माइनस वाला समझाया था। क्या समझाया था, माइनस वाला। अब ये प्लस वाला आ गया, तो आपको कोई दिक्कत नहीं लेनी है। जैसे मैंने कहा ए की पावर अगर n है प्लस बी की पावर n है और n कैसा नंबर है, ऑड, n कैसा नंबर है, ऑड, तो हमेशा a प्लस बी से डिवाइड होगा, हमेशा ये डिविजिबल होगा किससे, a प्लस बी से। तो देखो इसमें अगर ये किस किस से डिवाइड होगा, इन दोनों के सम से, क्योंकि दोनों पावर कैसी है, ऑड, दोनों पावर कैसी है, ऑड। तो तेरह और सत्रह का सम कितना हो गया आपको सर तीस होगा। कितना होगा, तीस। यहाँ पे भी पावर कैसी है, ऑड, तो इनका सम कितना हो रहा है, तीस, मतलब ये भी तीस से होगा। तो इनका कॉमन फैक्टर क्या हो गया, इनका कॉमन फैक्टर सर थर्टी हो गया। क्या हो गया, थर्टी हो गया। क्लियर है? तो इनका जो कॉमन फैक्टर हो गया वो क्या हो गया, थर्टी हो गया। क्लियर है? एक बार फिर समझो, मैंने क्या कहा अभी आपको पीछे बताया था, ए की पावर एन माइनस ए की पावर एन, एन कैसा है, ऑड हो या इवन हो, हमेशा ए माइनस से किससे डिवाइड होगा, ए माइनस बी से डिवाइड होगा। ए की पावर एन बी की पावर एन, हमेशा अगर ऑड या इवन कुछ भी है, बीच में साइन माइनस का है तो हमेशा ए माइनस बी से होगा। अगर ए की पावर एन और बी की पावर एन, एन केवल क्या है, ऑड है, ध्यान रखिए एन क्या है, ऑड है, ऑड इवन नहीं ऑड है, ऑड है तो हमेशा ए प्लस बी से विभाजित होगा, हमेशा किससे विभाजित होगा, ए प्लस बी से होगा। क्लियर है? क्या ये मेरी बात आपके समझ में आई? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात समझ में आई आपको? जी सर समझ में आ गया। तो हमेशा देखो अगर यहाँ पे भी ऑड पावर है तो इन दोनों के सम से होगा, तेरह और सत्रह का सम कितना हो गया आपका वो तीस, यहाँ पे भी सम कितना है तीस, तो इनका कॉमन फैक्टर दोनों ये भी डिवाइड हो रहा है ये भी, तो कॉमन फैक्टर क्या है तीस, तो आंसर क्या आएगा थर्टी। आंसर क्या आएगा, आंसर इज थर्टी। क्या है हमारा उत्तर, तीस। क्लियर है? क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई? आपको जी सर सब समझ में आ गया, सब समझ में आ गया, उड़ गया सब कुछ, है ना। <laughs> चलो तो बढ़े। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा। प्यारा सा क्वेश्चन है, लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन है, थोड़ा सा लैंग्वेज है, थोड़ा सा लॉजिक है, बताइए आंसर क्या होगा। पढ़िए ध्यान से क्वेश्चन को, फिर बताना है आंसर, और आंसर बता के जल्दी से आंसर देना है, ठीक है। जल्दी से देखो, एक आदमी प्रथम सप्ताह में साठ रुपए प्राप्त करता है और उसके बाद प्रत्येक सप्ताह तीन रुपए पिछले सप्ताह से अधिक प्राप्त करता है, तो वह बीसवें सप्ताह तक कुल कितना प्राप्त करेगा? बीसवें सप्ताह तक कुल कितना प्राप्त करेगा? तो आप कहोगे सर सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। मैंने कैसे, अब कोई बच्चा तो डर जाएगा, अरे सर कैसे कैसे करेंगे इसे, इसे कैसे करेंगे। मैंने कहा अच्छा कैसे मतलब, आपको पहले साठ लिखना है, फिर तिरसठ, फिर छियासठ, फिर सिक्सटी नाइन, ऐसे ऐड करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा सर। मैंने कहा नहीं करना। ये क्या दिखाई दे रहा है आपको? हाँ सर साठ है, तिरसठ है, फिर छियासठ, उनहत्तर, ऐसे ही चलेगा। कहाँ तक? बीस, बीसवें टाइम, बीस टाइम तक चलेगा, मतलब बीसवें तक चलेगा।
तो आपको कहीं पता है कि जो ये इस तरह से जब डिफरेंस सेम होता है, डिफरेंस यहाँ क्या है तीन, यहाँ डिफरेंस क्या है तीन, तो ये सीरीज बनती है। क्या नाम है क्या पता है आपको? इस सीरीज का नाम होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। क्लियर है? समांतर श्रेणी। इस सीरीज का नाम क्या होता है? समांतर श्रेणी। क्या नाम होता है? समांतर श्रेणी। और समांतर श्रेणी का जो योगफल होता है ना, जो योगफल होता है, जो सम होता है, वो सम किसके बराबर होता है? N by two two A plus N minus one into D. ये होता है समांतर श्रेणी का योगफल। क्या होता है? दिखाई दे गया ना, जो आपके सामने दिखाई दे रहा है यही समांतर श्रेणी का योगफल है। N by two two A plus N minus one into D होता है। आपको जी सर, एन का मतलब क्या है, कितने हैं टोटल टर्म, तो टोटल कितने, बीसवें सप्ताह, बीस सप्ताह है। टोटल एन बराबर कितना है, एन बराबर कितना है बीस। ए बराबर क्या है, पहला, पहला मतलब फर्स्ट टर्म, फर्स्ट क्या है साठ, पहला क्या है साठ। डी बराबर क्या है डिफरेंस, डिफरेंस कितना है तीन, वैल्यू पुट कर दो आंसर आएगा। तो बीस बटे दो, पहले क्या करेंगे बीस बटे दो, दो गुणा साठ प्लस एन कितना है, एन कितना है बीस, बीस में से गया उन्नीस, उन्नीस गुणा तीन, तो आपको बीस में से बटे दो करेंगे तो कितना है दस, दस यहाँ हो गया। एक सौ बीस और सत्तावन मतलब कितना होगा आपको सर एक सौ सतहत्तर, एक सौ सतहत्तर गुणा दस करेंगे तो सत्रह सौ सत्तर, और आंसर क्या आएगा, ए आएगा। आंसर क्या आएगा, ए आएगा। डायरेक्ट आपको सेकंड लगेंगे दस, आंसर होगा आपके पास। कब, जब आपको अप्रोच पता है कि ऐसे करते हैं इससे, क्लियर है ना। जब अप्रोच पता है तो सेकंड दस लगेंगे, आंसर आ जाएगा, क्लियर है। चलो तो समझिए भैया, एक बार और समझ लो, एक बार और समझ लो। <clears throat> मैंने क्या कहा, सम है, क्या है, सम है। अगर सम है तो आप देखोगे, अगर सम की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, सम की, तो अगर सम की बात करें, सम इज इक्वल टू क्या होता है, समांतर श्रेणी का N by two two A plus N minus one into D, ठीक है। एन बराबर कितने पद, बीस, two A, two A, A बराबर कितना है, ए बराबर कितना है आपको सर, ए बराबर कितना है, ए बराबर क्या है, ए बराबर कितना है साठ है, साठ दूनी कितना हो गया एक सौ बीस, एन माइनस वन, बीस में से एक गया उन्नीस, डी कितना है तीन, उन्नीस से सत्तावन, सत्तावन और एक सौ बीस, एक सौ सतहत्तर, एक सौ सत्तर में दस का गुणा करेंगे आंसर आएगा सत्रह सौ सत्तर। कितना आंसर आएगा सत्रह सौ सत्तर, कितना आंसर आएगा सत्रह सौ सत्तर। क्या समझ में आया, क्या समझ में आया, क्लियर है, क्या समझ में आया, क्लियर है, कर पाओगे क्या आपको? जी सर कर लोगे ना, चलिए वेरी गुड। तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इस तरह से देखो समांतर श्रेणी पे भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, कई बार प्रीवियस ईयर की, मतलब अगर देखो सी सेट में कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन आया है यहाँ से, है ना, कई क्वेश्चन इस सीरीज पे बने हैं, तो मैं इसे डिस्कस करेंगे, क्लियर है। बाकी मैंने डिस्कस भी किया है, इसे डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे तरह से, पूरा डिटेल में करेंगे, क्लियर है। यहाँ से आपको समझ में आया ना, यहाँ से ये सारी चीज़ें समझ में आई, कर लोगे ना।
ओके, तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा। प्यारा सा क्वेश्चन है, नंबर बेस्ड क्वेश्चन पर, बताइए आंसर क्या होगा। यदि तीन अंकों की संख्या में अंतिम दो अंकों के स्थान को आपस में बदल दिया जाए तो एक नई संख्या बनती है जो मूल संख्या से 45 अधिक होगी, तो उस संख्या के अंतिम दो अंकों के बीच का अंतर क्या होगा। इसी सेट में पूछा गया क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है आप इसका आंसर बता पाओगे। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। आराम से इस प्रश्न को कर सकते हैं विदाउट किसी टेंशन के। देखो, अगर आपने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा है ना तो आप आराम से कर सकते हो। तीन अंकों की संख्या में अंतिम दो अंकों के स्थान आपस में बदल दिए जाएं। तीन अंकों की कोई संख्या है, अंतिम दो अंकों के स्थान आपस में बदल दिए जाएं, लास्ट दो अंक हैं उन्हें आपस में बदल दिया जाए तो एक नई संख्या बनती है, एक नई संख्या बनती है। क्लियर है? जो एक मूल संख्या से 45 अधिक है, जो मूल संख्या से कितना अधिक है, 45 अधिक है। कितना अधिक है, 45। ठीक है, अब समझो भैया इस क्वेश्चन का जवाब क्या होगा। देखिए मैंने क्या कहा समझिए, मैंने क्या कहा समझिए। देखो अगर आपको पता दो अंकों के स्थान बदल दी जाए, कोई तीन डिजिट का नंबर है 1 2 3, अब बदले क्या गए, लास्ट के दो डिजिट बदले गए, मतलब केवल इकाई और दहाई वाले आपस में बदले गए हैं। ठीक है, मतलब अगर मैं आपसे बात कहूँ सीधा सीधा आपको घुमाया गया कुछ नहीं है, कोई दो अंकों की संख्या है, अगर आपस में इनके डिजिट बदल दिए जाएं, आपस में अगर इनके डिजिट बदल दिए जाएं तो हमेशा इनका जो डिफरेंस होता है ना वो 9 से विभाजित होता है। आपको अच्छा सेकंड में आंसर बताने के लिए 9 से 45 में भाग दे दो और आंसर 5 आएगा। एक सेकंड तो ऐसे लगेगी, एक सेकंड में ही आंसर आ जाएगा, एक सेकंड में ही आ जाएगा। बक अब लेकिन करना क्या है, <clears throat> बट दिक्कत क्या है, अगर समझना है तो समझो। देखो मैंने क्या कहा, कोई है ये डिजिट फिक्स है, तीनों अंकों की संख्या अंतिम दो अंकों के स्थान बदल दी, ये तो फिक्स है, ये तो फिक्स है, ये बदल दी, ये बदल दी, यहाँ जो भी थी ये यहाँ लिख दी और ये यहाँ लिख दी। क्लियर है? तो अगर जो भी संख्या होगी, जो भी संख्या होगी, मैंने कहा मतलब बदल किस में जा रहा है, बदला किस में जा रहा है, दो डिजिट के, चेंज किसके कारण आ रहा है, इन दोनों डिजिट के कारण। तो हमेशा दो डिजिट का जो नंबर है ना, और उसके अगर आप क्या है उनके डिजिट अगर चेंज कर दो तो उनका जो डिफरेंस होगा ना, उनका डिफरेंस हमेशा 9 से डिवाइड होता है। जैसे ऐसे समझो, कोई दो अंकों की संख्या दस एक्स प्लस वाई, इनके डिजिट चेंज कर दोगे तो क्या हो जाएगा, दस वाई प्लस एक्स, इनका जो डिफरेंस करोगे तो कितना आएगा आपको sir nine x minus nine y आएगा। 9 कॉमन हो जाएगा मतलब एक्स माइनस वाई, मतलब इनके डिजिट का जो डिफरेंस आएगा वो 9 का मल्टीपल होगा। क्लियर है? सॉरी डिफरेंस नहीं, यानी जो इन दोनों संख्याओं का जो डिफरेंस होगा वो 9 का मल्टीपल होगा। मतलब डिफरेंस यहाँ कितना दिखाई दे रहा है 45, तो 9 से 45 काटेंगे कितना आएगा 5, तो डायरेक्ट कितना आ गया 5। बाकी आगे से अगर ध्यान रखना है आपको।
कि अगर दो अंकों की कोई संख्या है, उनके अंकों को अगर परिवर्तित कर दिया जाए तो उनके जो ना, उनके जो क्या होते हैं, उनके ना क्या होते हैं, उनके ना जो डिजिट का जो डिफरेंस होता है ना वो हमेशा नाइन से डिवाइड कर दो। उसमें डिफरेंस क्या है, नाइन से डिवाइड कर दो। उसमें जो अंतर आ रहा है ना उसमें नाइन से डिवाइड कर दो डिफरेंस निकालने के लिए। जैसे अंतर कितना आ रहा है पैंतालीस, तो पैंतालीस में नौ से भाग दे दो तो आंसर कितना आएगा पाँच। आंसर कितना आएगा पाँच। अगर कभी सम दे रखा है, जैसे दो अंकों की कोई संख्या है और उसके अंकों को बदल के नई संख्या बनाई गई, नई संख्या बनाई गई, तो इस प्रकार जो नई संख्या बनेगी ना, जो नई संख्या बनेगी ना, उन संख्या और पहली संख्या दोनों को अगर जोड़ोगे ना तो जो योगफल आएगा ना, जो सम आएगा, जो सम आएगा वो हमेशा इलेवन से डिविजिबल होगा। जो सम आएगा वो हमेशा इलेवन से डिविजिबल होगा और जो डिफरेंस है वो हमेशा किससे डिविजिबल होगा, आपको नाइन से। डिफरेंस नाइन से और सम उससे किससे, सम हमेशा इलेवन से। क्लियर है? तो आंसर क्या आएगा, आंसर रहेगा इसका फाइव, क्योंकि डिफरेंस तो आप देखो आंसर कितना आएगा फाइव। डायरेक्ट आंसर बता सकते हो। क्लियर है? क्या इतनी बात आपके समझ में आई? बोलो हाँ या ना, जल्दी से बताइए, क्या इतनी बात मेरी आपके समझ में आई? कर पाओगे ऐसे क्वेश्चन? आपका ये सर उड़ा देंगे इन्हें तो सेकंडों में उड़ा देंगे। चलो तो बढ़े, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। सीसेट में पूछा गया क्वेश्चन है और बताइए आंसर क्या होगा इसका आंसर। बोलो जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा। बहुत ही प्यारा सा आसान सा क्वेश्चन है, आंसर बताइए। आप कहोगे सर एक बार सवाल पढ़ने दो, आंसर अपने आप आ जाएगा ना। हम्म, चलो वेरी गुड। तो आंसर बताइए क्या आएगा, हम्म, जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा, आंसर क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा बताओ, बताओ आंसर क्या आएगा। आ, बोलो जल्दी से बताओ, बोलो आंसर क्या आएगा। आप कहोगे सर आंसर बिल्कुल सेकंड में बता देंगे। देखिए मैंने क्या कहा समझो, मैंने कहा भैया किसी टैंक के एक बटे चार भरे होने पर उसमें 135 लीटर पानी है। मतलब अगर एक बटे चार भरा है ना तो उसमें 135 लीटर पानी है। अगर 180 लीटर पानी होता तो टैंक का कितना भाग पानी से भरा था? तो आप कहोगे देखो हमारी बात सुनो सर, मैंने कहा सुनाओ जा। तो ये है सर एक बटे चार पानी, मतलब टोटल अगर चार पानी है उसमें से एक पानी किसके बराबर है, 135 के बराबर है। किसके बराबर है, 135। मैंने कहा अच्छा, जब एक 135 के बराबर है तो टंकी में कितना पानी आएगा? आपको सर 135 गुना चार, जब 135 गुना चार करोगे तो 540 लीटर आएगा। कितना आएगा, 540। कैसे, देखो चार पंजे बीस, तेरह चौक बावन, बावन और दो चौवन, पाँच सौ बीस, चालीस लीटर आएगा। कितना आएगा, 540 लीटर। लेकिन ये कह रहा है कि 540 लीटर नहीं भरा, इसमें से कितना भरा है, 180 लीटर।
जीरो से जीरो, ठीक है, जीरो से जीरो, अठारह एकन अठारह, अठारह तिया चौवन, तो एक बटे तीन। तो कितना पार्ट पानी से भरा है? आप कहोगे सर एक बटे तीन पानी से भरा है। कितना पार्ट भरा है? एक बटे तीन पार्ट पानी से भरा है। क्लियर है क्या? क्या ये बात आपके समझ में आई क्या? जल्दी से बताओ, क्या इतनी बात आपके समझ में आ गई? कर लोगे ना? <clears throat> वेरी गुड, हो जाएगा, है ना? <laughs> कर लोगे ना? यस। तो आप कहोगे जी सर कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। क्लियर है? ओके, तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। पहले एक बार फिर से समझ लो, है ना, कुछ के तो समझ में ही नहीं आया होगा, है ना। चलो समझ लो, मैंने क्या कहा, एक बटे चार भरे हैं, कितना भरा है? एक बटे चार, और ये किसके बराबर है? 135 लीटर के। मतलब एक बटे चार का मतलब क्या है? चार में से कितना भरा है? एक, और एक बराबर कितना है? 135। जब एक बराबर 135 तो चार बराबर कितना हो गया? 540। कितना हो गया? 540। और ये 540 टोटल है, लेकिन इसमें से टंकी में कितना पानी भरा गया? आपको सर 180 लीटर, तो 180 को 540 ये काटोगे तो एक बटे कितना आएगा? तीन आएगा। सर कितना आएगा? वन अपॉन थ्री आएगा। अरे कितना आएगा? आपको सर वन अपॉन थ्री आएगा। क्लियर है? क्या ये बात मेरी आपके समझ में आई? हेलो, क्या सुन रहे हो आप? आपको सर सुन रहे हैं, सब सुन रहे हैं। <laughs> क्या इतनी बात समझ में आई? हाँ ना, आपको सबको कमेंट करना है। देखो मैं बार बार कहता हूँ, हाँ ना बोला करो, कमेंट किया करो, क्लियर है ना? हाँ, मतलब जवाब तुरंत दिया करो, सर आ गया समझ में, हो गया सर, क्लियर है। आपको देना है, सारे बच्चों को जवाब देते रहना, देते रहना, देते रहना है, क्लियर है ना? चलिए, तो इतनी बात समझ में आई? हाँ, बहुत अच्छा लगेगा आपको, सारी चीज़ें, बड़ा मजा आएगा, है ना? आनंद के साथ में पढ़ेंगे, है ना, आनंद की प्राप्ति होगी आपको, है। हाँ, समझ रहे हो ना? हाँ, यस, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा? एक बटे तीन आएगा। क्लियर है? ओके सर, क्लियर है। तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा? आप देख के डर जाओगे सर, इतना भयंकर सवाल। अरे आसान है, देखने में डरावना है, आसान है, लेकिन एक सेकंड में आंसर आएगा इसका, समझ रहे हो ना? केवल एक सेकंड। आपको अच्छा सर ऐसा है क्या? मैंने हाँ, सवाल पढ़ो ध्यान से और फिर एक बार आंसर बताएंगे अपन, है। जल्दी से क्वेश्चन पढ़िए आप, जल्दी से क्वेश्चन पढ़ना है आपको, है ना। चलिए तो देखें अगर इस क्वेश्चन को तो समझिए भैया, मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा समझो। तीन अंकों वाली एक संख्या में सैकड़े के स्थान वाला अंक इकाई के स्थान वाले अंक का दोगुना है।
सैकड़े के स्थान मतलब जो टेंस जो हंड्रेड डिजिट पे है ना, वो इकाई के अंक था कितना है, इकाई के स्थान वाले अंक का दोगुना है। पूरी रामायण दे रखी है बिल्कुल। उसके सभी अंकों का योगफल अठारह है, उसके सभी अंकों का योगफल अठारह है। ये आपका आया हुआ क्वेश्चन है, समझ रहे हो ना, सी सेट में पूछा गया क्वेश्चन है, ये पूछा गया है। यदि उसके अंकों को उलट दिया जाए, यदि उसके अंकों को उलट दिया जाए तो वह संख्या तीन सौ छियानवे कम हो जाती है। कितना कम हो जाती है? तीन सौ छियानवे। तद अनुसार उस संख्या के सैकड़े वाले अंक और दहाई वाले अंक का अंतर कितना होगा? मैंने कहा केवल एक सेकंड में बताएं आपको, जी सर बताओ। तो मैंने कहा चार आएगा। कितना आएगा? चार। आपको सर कैसे सूंघ के बता दिया क्या? मैंने हाँ ऐसा ही मान लो। मैंने कैसे, देखो ऐसे, पूरी रामायण बेकार है इसमें तो, समझ रहे हो ना, जो कहानी दे रखी है पूरी आपके काम की नहीं है, आपके काम की बस तीन सौ छियानवे है। और लास्ट में आपको ये देखना है तीन क्या पूछा है, सैकड़ा और दहाई के अंक वाले अंकों का अंतर पूछा है। देखो हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर कोई तीन डिजिट का नंबर है, कितने डिजिट का? तीन डिजिट का। जैसे कोई भी तीन डिजिट की मान लिया एक्स वाई जेड, तीन डिजिट की संख्या है, इसे अगर रिवर्स करके लिख दिया जाए Y sorry Z Y X, तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा ना हमेशा 99 से डिविजिबल होगा। किससे डिवाइड होगा वो? 99 से डिवाइड हो जाएगा। उसमें हमेशा वो 99 का मल्टीपल होगा। किसका मल्टीपल होगा? 99 का। बोलो हाँ या ना? आपको सर ऐसे नहीं, हमें तो समझाओ, हम तो तब मानेंगे, ऐसे नहीं मानेंगे। मैंने कहा अच्छा समझो तो भैया, एक्स वाई जेड, ठीक है। अब एक्स वाई जेड तीन अंकों की संख्या है, तो इसे कैसे लिखेंगे? आपको सर इसे लिख सकते हैं हंड्रेड एक्स, हंड्रेड एक्स, और डायरेक्ट आंसर तो ऐसे था, इसमें निन्यानवे से भाग दे दो और डायरेक्ट आंसर तो चार आ गया, लेकिन समझा देता हूँ। इसे लिख सकते हैं hundred x plus ten Y plus क्या लिख सकते हैं, प्लस लिख सकते हैं जेड, ठीक है। अब मैंने कहा इसे रिवर्स कर दो, इसके अंकों को बदल दो, आपको सर बदल दो आप। मैंने बदलेंगे तो संख्या क्या बन जाएगी, hundred Z plus ten Y और प्लस क्या हो जाएगा एक्स। मैंने कहा ठीक है, इनका अंतर करो, आपको घटाओ सर, हंड्रेड एक्स में से एक्स घटेगा तो निन्यानवे एक्स, ठीक है। दस वाई में से दस वाई खत्म हो जाएगा, जेड में से हंड्रेड जेड तो माइनस के निन्यानवे जेड। क्या कुछ समझ में आ रहा है आपको? समझ में आ गया सर। निन्यानवे कॉमन आ गया, एक्स माइनस जेड। एक्स और जेड क्या है, सैकड़ा और इका एकांत, इनका अंतर जो है हमेशा किससे डिविजिबल हो रहा है, निन्यानवे। मल्टीपल किसका है इसका, निन्यानवे, तो अंतर इनका दोनों के डिजिट का किससे डिवाइड होगा, निन्यानवे से। बराबर क्या है, जैसे तीन सौ छियानवे बराबर क्या तीन सौ छियानवे, निन्यानवे से भाग दोगे कितने बार कट गया, चार बार, तो डायरेक्ट आंसर कितना आ गया, चार।
क्लियर है क्या? बाकी आपको अगर कभी भी इस तरह से डिजिट का डिफरेंस निकालना है, कोई तीन अंकों की संख्या है उसमें अगर यूनिट डिजिट मतलब वंस डिजिट और हंड्रेड डिजिट का डिफरेंस अगर निकालना है तो जो डिफरेंस दिया है उसमें 99 से डिवाइड कर दो, उसमें 99 से डिवाइड कर दो, बस सेकंड में आंसर आ जाएगा। काम हो गया आपका, बस खत्म कहानी इतनी सी, समझ में आया? चलिए तो भैया समझिए एक और बार मैंने क्या कहा। देखो मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा समझो, मैंने कहा भैया अगर इस तरह से एक्स वाई जेड है तो hundred x plus ten y plus z, उल्टा करके लिखेंगे hundred z plus ten y plus x, इनका डिफरेंस देखेंगे ninety nine minus x minus ninety nine z, ठीक है। नाइन्टी नाइन कॉमन आ गया, एक्स माइनस जेड चाहिए था, नाइन्टी नाइन से कितने बार, फोर टाइम। डायरेक्ट मैंने आंसर कैसे बताया, डायरेक्ट हमेशा जो डिफरेंस होगा ना वो किससे डिवाइड होगा, नाइन्टी नाइन से। तो तीन सौ छियानवे में डायरेक्ट निन्यानवे का भाग दे देंगे तो आंसर क्या आएगा, चार। आंसर क्या आएगा, चार। क्लियर है? तो जो आंसर रहने वाला है ना वो चार रहने वाला है। क्या रहने वाला है, चार। क्लियर है? क्या मेरी बात आपके समझ में आई, जल्दी से बताओ, आ गई ना समझ में? ओके वेरी गुड, ठीक है। तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बोलिए क्या बढ़े, आपको सर बढ़ जाओ, ठीक है ना, बढ़े क्या नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ? यस, तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होने वाला है, क्या होने वाला है आपका आंसर। तो देखो ये रहा क्वेश्चन, सीसेट 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है, सीसेट 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है, बताइए आंसर क्या होने वाला है। तो देखो एक शिक्षक और तीन छात्रों की औसत आयु 20 वर्ष है। क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा है, सीसेट 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है। एक शिक्षक और तीन छात्रों की औसत आयु कितना है, 20 वर्ष है, ठीक है। ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को क्या दिखाई दे रहा है, ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को क्या दिखाई दे रहा है। आप कहोगे सर सिंपल है, मैंने कहा कैसे, मैंने कहा कैसे, ऐसे। एक शिक्षक और तीन छात्रों की औसत आयु का योग, आयु औसत आयु है, एवरेज एज कितनी है, एवरेज एज है दस बीस वर्ष, एवरेज एज कितना है, बीस वर्ष, ठीक है। यदि तीनों छात्र समान आयु के हों, तीनों छात्र की सेम है, और शिक्षक तथा प्रत्येक छात्र की आयु का अंतर 20 वर्ष है, कितना वर्ष है, 20 वर्ष, तो शिक्षक की आयु कितनी है, तो शिक्षक की आयु कितनी है। तो देखो भैया आप क्या कहो सर सिंपल है, मैंने कहा कैसे सिंपल है, देखो ऐसे समझ लो, कैसे समझ लो, पहले डिटेल देखनी है क्या आपको, मैंने कहा डिटेल दिखा दो सर। एक स्टूडेंट की एज अगर ए है तो तीन स्टूडेंट की एज कितनी होगी, सबकी समान है, तीनों छात्रों की क्या है, समान है, तो तीन की कितनी हो जाएगी, थ्री ए।
जबकि जो टीचर है ना उसकी जो एज है वो 20 अंतर है दोनों में, मतलब 20 ज्यादा है, तो इसमें 20 जोड़ देंगे। बोलो हाँ, आपको जी सर, बराबर चारों आदमियों की औसत आयु 20 वर्ष है, औसत कुल योग कितना हो जाएगा, इंटू 4 कर देंगे, ये क्या हो जाएगा, टोटल सम। टोटल सम इधर भी टोटल सम है, इधर भी टोटल सम है, तो ये बराबर कितने के हो गया, 80 के। तो आप कहोगे सर थ्री ए और ये उधर जाएगा, ये थ्री ए प्लस ए कितना हो गया, फोर ए, और ये उधर चला जाएगा कौन, 20, तो ये क्या हो गया 60। तो आप कहोगे सर फोर ए अपॉन यानी काटेंगे तो ये 15 आएगा। मतलब भैया छात्र कितने साल का आ गया, 15 साल का। छात्र कितने साल का आ गया, 15 साल का। जब ये स्टूडेंट 15 का है, हमें एजुकेटर की बतानी है, 20 ऐड कर दिया तो आंसर कितना आएगा, आप कहोगे सर 35। आप कहोगे सर 35 के हैं भाई साहब, वो कितने वर्ष के हैं, 35 वर्ष के हैं। बिल्कुल बेसिक से समझा दिया मैंने आपको, बिल्कुल बेसिक से, समझ रहे हो ना। चलो एक बार और समझा देता हूँ, जो बच्चे ने कभी नहीं पढ़ा होगा ना उसके भी समझ में आएगा, टेंशन मत लो। देखो मान लिया कि एक विद्यार्थी की औसत आयु या आयु ए है, एक की ए है तो 3 की कितनी हो जाएगी, आप कहोगे सर गुना 3 कर देंगे, ठीक है, ये हो गई स्टूडेंट की। जबकि टीचर की जो उम्र है स्टूडेंट से 30 वर्ष ज्यादा है, कितने वर्ष ज्यादा है, 30 वर्ष, तो प्लस क्या कर देंगे, ए प्लस 20 वर्ष ज्यादा है, सॉरी, ए प्लस क्या कर देंगे 20, तो ये सबकी कुल आयु आ गई, सभी की कुल आयु आ गई, सबकी क्या आ गई, कुल आयु, सबकी टोटल एज आ गई। क्लियर है, अब टोटल एज आ गई ये सबकी, क्लियर है। अब इस टोटल एज को अगर हमने देखा कि अगर हमने देखा कि सबकी औसत आयु कितनी है 20, सबकी औसत आयु कितनी है 20, आप कहोगे सर कितनी है 20, बोलो हाँ है ना, औसत आयु सबकी कितनी है, आप कहोगे सर 20 है। क्लियर है। जब औसत आयु 20 है तो 20 में अगर आपको पता एक आदमी की 20 है तो चार आदमी की कितनी हो जाएगी, 20 गुना 4 80 हो जाएगी। ये 20 इधर आएगा तो घट जाएगा 60 और फोर ए 4 से 60 को काटेंगे 15, यानी स्टूडेंट की जो एज है ना वो कितनी है 15। स्टूडेंट अगर 15 साल का है, स्टूडेंट अगर 15 साल का, हमें निकालना है टीचर का, तो 15 जोड़ देंगे 20 में और आंसर कितना आएगा 35, यानी एजुकेटर कितने साल का हो जाएगा 35 साल का। CSAT 2020 का आया हुआ क्वेश्चन है, आप आराम से कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, एवरेज का क्वेश्चन था, आराम से कर सकते थे। क्लियर है। क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई क्या? क्या आप मुझे सुन पा रहे हो क्या? क्या समझ पा रहे हो क्या? आपको जी सर, जी सर, जी सर, ठीक है। चलो तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी CSAT 2020 का प्रश्न है जो आपके सामने है। परसेंटेज से है लेकिन आप उड़ा दोगे इसे तो देखते उड़ा दोगे, सब लोग उड़ा दोगे। ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन और आंसर बताओ, ध्यान से पढ़िए एक प्रश्न और बताइए आंसर क्या होगा।
बोलिए जल्दी से आंसर, इस प्रश्न का जवाब दीजिए मुझे, क्या आंसर आएगा? आप कहोगे सर सिंपल है, अपन बता देंगे। मैंने कहा बताओ तो भैया। देखिए, चावल के प्रति किलो मूल्य में 25% की वृद्धि के परिणाम स्वरूप एक व्यक्ति 1200 रुपये में 6 किलोग्राम चावल कम खरीदता है। वृद्धि कितनी हो गई? 25%। कितना परसेंट वृद्धि हो गई? 25%। क्लियर है? तो जो 25% की वृद्धि हुई ना, परिणाम स्वरूप एक व्यक्ति 1200 रुपये में 6 किलोग्राम, 1200 रुपये में 6 किलोग्राम चावल कम खरीदता है। कितने किलोग्राम कम खरीदता है? 6 किलोग्राम। तो चावल का प्रति किलोग्राम प्रारंभिक मूल्य क्या था? इनिशियल प्राइस बताओ, चावल का इनिशियल प्राइस बताओ। आप कहोगे सर सिंपल है, सर आपने बताया प्राइस इनवर्स प्रोपोर्शनल क्वांटिटी होता है। क्या बताया था आप कहोगे सर आपने बता रखा है कि प्राइस इनवर्स प्रोपोर्शनल क्वांटिटी होता है। क्या होता है? प्राइस ना इनवर्स प्रोपोर्शनल क्वांटिटी के होता है। इसका मतलब क्या है? प्राइस का रेशियो अगर जो भी है उसका उल्टा क्वांटिटी का है। प्राइस कितना बढ़ाया? 25%, तो 25% की फ्रैक्शन पता है 1/4। 25% की फ्रैक्शन क्या होती है? 1/4। 4 में मतलब 1 बढ़ा दिया तो 4 से कितना हो जाएगा आपको? सर 4 से 5 हो जाएगा। 4 से कितना हो जाएगा? 5। तो ये अगर 4 से अगर 5 हो गया तो क्वांटिटी क्या हो जाएगी? आप कहोगे सर पहले अगर 5 खरीद रहा था तो अब 4 खरीदेगा। क्लियर है? क्वांटिटी क्या हो जाएगी? 5 से 4 हो जाएगी। क्लियर है? अगर मैंने कहा आपके अनुसार कितना कम खरीद रहा है, आप कहोगे सर 1 कम खरीद रहा है, और सवाल में कितना कम खरीद रहा है? 6। जब 1 बराबर 6 किलोग्राम है तो पहले कितना खरीद रहा था? प्रारंभ में 5, और 5 गुना 6 और कितना हो गया? 30 किलोग्राम। कितना हो गया? 30 किलोग्राम। अब मैंने कहा भाई साहब आप 30 किलोग्राम चावल कितने रुपए में खरीदते हो? 1200 रुपए में। जब 1200 रुपए में 30 किलोग्राम तो 1 किलोग्राम कितने में? आप कहोगे सर 40 रुपए में। तो आंसर क्या आएगा? 40। आंसर क्या आएगा? 40। यही उत्तर है आपका, बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा? 40। यही आंसर है आपका 40। क्या मेरी बात आप तक पहुँच पाई है क्या? देखो वेरी मतलब मतलब बहुत ही आसान है, बस कहेंगे ना आसान है, लेकिन कब है? जब आपको अप्रोच पता है, जब आपको कॉन्सेप्ट पता है, क्लियर है ना, तो आप बहुत जल्दी कर सकते हो। इतना करने की जरूरत नहीं, दिमाग में 25%, 4 से 5, 5 से 4, 1, 1 बराबर 6, 6 पंजे 30, और 30 में 1200 से भाग दे देंगे, 1200 में 3 से भाग, 30 से भाग दे देंगे तो आंसर 40 आ गया। लेकिन कब होगा ये सब? ये तब होगा जब आपको प्रैक्टिस पर होगी, रिवीजन कर रखा होगा, कॉन्सेप्ट पता होंगे, अप्रोच पता होंगे। क्लियर है?
तो आप मुझे सुन पा रहे हो क्या? आपको आवाज़ आ रही है क्या? चीज़ें समझ में आ रही हैं क्या आपको? जी सर, सब समझ में आ रहा है। चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा, बोलिए। अच्छा, ये आपका बोट एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन आ गया। थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, आंसर आपको बता देना है। ये भी CSAT 2020 में पूछा गया प्रश्न है। क्लियर है? 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है, अभी आया था। तो देखो हर तरह के लिए आपको तैयार रहना है। और मैंने 2020 वाला पेपर डिस्कस भी कर रखा है पूरा, ठीक है, मैथ और रीजनिंग के वो क्वेश्चन, तो आप जाके देख सकते हो, वहाँ सर्च कर सकते हो, सारे क्वेश्चन डिस्कस कर रखे हैं तो सर्च करके देख सकते हो आप, है ना। चलिए तो बताइए जल्दी से आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा। अब क्वेश्चन आपके सामने है, प्रश्न आपके सामने है, उत्तर क्या होगा बताइए। देखो मैंने कहा भैया समझिए इस प्रश्न को, कैसे समझना है सर। देखो एक व्यक्ति को धारा के उल्टी दिशा में जाने की अपेक्षा धारा के प्रवाह की दिशा में किसी निश्चित दूरी को नाव द्वारा खेने में आधा समय लगता है। अचन पानी में चाल, अ, अचन चा, अचन मतलब हाँ जो चल नहीं रहा हो, अचल है, अचल है, अचल, अचल मतलब जो चल नहीं रहा हो, रुका हुआ पानी, पानी में, अ, पानी में चाल का धारा की चाल से अनुपात, हाँ मतलब शांत जल में पानी की सॉरी <laughs> हाँ अचल पानी में नाव की चाल, नाव होगा, नाव है, नाव की चाल और धारा की चाल का अनुपात बताया। What is the ratio speed of still water to the speed of the current. Clear है? हाँ, स्पीड वाटर मतलब जो ये नाव है ना, नाव की चाल, जो व्यक्ति है ना, व्यक्ति, व्यक्ति मतलब व्यक्ति की चाल, कहने का मतलब व्यक्ति की चाल शांत जल में मतलब ठहरे हुए पानी में, और धारा की चाल बतानी है, इनका रेशियो बताना है, धारा की चाल का रेशियो बताना है। तो आपको सर सिंपल है, कैसे? देखो हमने कहा भैया अगर जो आदमी जब धारा की दिशा में जाता है ना, जैसे मैंने कहा आप इधर हो और पीछे से आप ऐसे चल रहे हो, पीछे से आंधी आ रही है, आंधी आ रही है, तो आपको ऐसे नहीं लगेगा उड़ गए क्या आप, ऐसे लगेगा ना। मतलब आप तो अपनी स्पीड से चलोगे, पीछे आंधी जो आ रही है, हवा जो आ रही है, वो भी आपको भगाएगी। तो जब डायरेक्शन किसकी डायरेक्शन में हो, यानी वाटर की अगर डायरेक्शन में है या फिर करंट की डायरेक्शन में है, तो आप क्या कहते हो, दोनों की स्पीड जुड़ जाती है। क्लियर है? तो आपकी स्पीड क्या हो जाती है, आप दे-, देखते हो कि सर स्पीड जो हो जाती है ना, यानी सेम डायरेक्शन में, कौन सी डायरेक्शन में, पानी वाली धारा की दिशा में, धारा की, धारा की दिशा में, धारा की दिशा में जब स्पीड होती है ना, वो खुद की चाल मतलब आदमी की चाल या बोट की चाल प्लस वाटर की चाल, इन दोनों का सम होती है। और अपोजिट डायरेक्शन में क्या होती है, विपरीत में क्या होती है, डिफरेंस, बी माइनस क्या होती है, डब्ल्यू। तो इसने क्या कहा, धारा की दिशा में जब जाता है ना, जितना समय लगता है।
धारा की दिशा में जाने की अपेक्षा धारा के प्रवाह के निश्चित दूरी को नाव द्वारा खेने में आधा समय लगता है। प्रवाह आ, क्या करें, प्रवाह की दिशा में किसी निश्चित दूरी के नाव द्वारा खेने में एक व्यक्ति द्वारा धारा की उल्टी दिशा में जाने की अपेक्षा धारा के प्रवाह की दिशा में किसी निश्चित दूरी को नाव द्वारा खेने में आधा समय लगता है। देखो यहाँ पढ़ो, A man takes half time in rowing a certain distance downstream than the upstream. Upstream मतलब धारा की दिशा में जितना समय लगता है विपरीत दिशा में दुगना लगता है। ये है कहानी, क्लियर है? ये समझो बस, ये समझो, क्लियर है? मतलब धारा की दिशा में जाएगा तो स्पीड क्या होगी, बी प्लस एस, और विपरीत दिशा में क्या होगी, बी माइनस एस, ठीक है। समय अगर टाइम की रेशियो की बात करें, अगर धारा की दिशा में एक समय लग रहा है ना तो विपरीत दिशा में दो समय लगेगा। विपरीत दिशा में कितना समय लगेगा, दो। तो जब समय का रेशियो यह है तो आपको मैंने बताया है स्पीड का इनवर्स प्रोपोर्शनल होता है टाइम, स्पीड का इनवर्स प्रोपोर्शनल टाइम। तो मतलब अगर टाइम का रेशियो वन रेशियो टू है तो स्पीड का रेशियो क्या हो जाएगा, टू रेशियो वन। स्पीड का रेशियो क्या हो जाएगा, टू रेशियो वन। मतलब धारा की दिशा में चाल अगर दो है तो विपरीत दिशा में एक है, विपरीत दिशा में कितनी है, एक। ये आपको समझ में आ गया। कभी भी अगर धारा की दिशा में चाल दे रखी है और विपरीत दिशा में दे रखी है तो शांत जल में नाव की चाल कैसे निकालते हैं, जोड़ के दो का भाग। शांत जल में नाव की चाल क्या लगाते हैं, कैसे निकालते हैं, जोड़ के दो का भाग, जोड़ के दो का भाग। तो दो और एक कितना हो गया, तीन, तो तीन बटे दो, ये क्या हो जाएगा, तीन बटे दो। और धारा की चाल घटा के दो का भाग, तो दो में से घटाएंगे एक, तो एक बटे दो, तो ये क्या हो जाएगा, आंसर आएगा तीन अनुपात एक। आंसर क्या आएगा, तीन अनुपात एक। डायरेक्ट आंसर बता सकते थे विदाउट किसी टेंशन के, क्लियर है। सेकंड में आंसर बता सकते थे, बस आपको पता होना चाहिए पहले लॉजिक। चलो भैया एक बार और समझ लो, है ना। देखो मैंने कहा धारा की दिशा में जा रहा है तो एक समय लग रहा है, विपरीत दिशा में दो समय लग रहा है। समय का उल्टा चाल होता है, तो चाल अगर धारा की दिशा में दो है, विपरीत में एक है। ये धारा की दिशा में बी प्लस एस है और ये बी माइनस एस है। तो मैंने क्या कहा, कभी भी अगर आपको क्या बतानी है, कभी भी अगर आपको बी की वैल्यू बतानी है ना, तो बी की वैल्यू बतानी है धारा की दिशा में चाल प्लस विपरीत दिशा में चाल बटे दो करना है। तो देखो दोनों को जोड़ के दो का भाग करेंगे तो तीन हो जाएगा बटे दो, तीन बटे दो। अगर धारा की चाल निकालनी है घटा के दो का भाग एक बटे दो, दो से दो खत्म हो गया तो आंसर क्या आएगा, तीन अनुपात एक आएगा। आंसर क्या आएगा, तीन अनुपात एक आएगा। यही आंसर है आपका। क्या मेरी बात समझ में आई आपके? क्या इतनी बात समझ में आई? जल्दी से बताओ, इतनी बात समझ में आ गई? क्लियर है? तो आंसर क्या आएगा, तीन अनुपात एक आएगा। आंसर क्या आएगा, तीन अनुपात एक आएगा। क्लियर है? समझ पाए? तो इस क्वेश्चन का जो जवाब होगा वो होगा तीन अनुपात एक। क्लियर है? हो जाएंगे ना ऐसे क्वेश्चन, कर पाओगे? चलिए वेरी गुड। बाकी देखो मैं बताऊं, कंप्लीट सेशन चलेंगे अब। अब आपको टारगेट लेके और चलेंगे, है ना। अब 2021 का प्रॉपर टारगेट लेके चलेंगे, प्रॉपर उसी स्तर से चल रहे हैं, चीज़ें चल भी रही हैं और भी अब आपको और स्पीडली चलेंगी, ठीक है।
आपको टारगेट रख के, है ना, तो बस आपको सिलेबस जो है वो उसी के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें कराई जाएंगी। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी रहेंगे, सब कुछ रहेगा प्रॉपर, आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे, टॉपिक को भी समझाएंगे बहुत डिटेल में, सब कुछ रहेगा, जिससे आराम से आपका सी सेट क्वालिफाई हो जाए। टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल किसी बात की, है ना। हम और आप जब मिल जाएंगे तो क्या की टेंशन बताओ, हम जब आपसे मिल जाएंगे, हम आप सब मिल जाएंगे तो बताओ एग्जाम है, अरे कुछ भी पार कर सकते हैं फिर तो, है ना। हाँ चलो ठीक है, तो आप देखोगे इस क्वेश्चन का आंसर कितना आया था, तीन अनुपात एक आया था। कितना आया था, तीन अनुपात एक। क्लियर है। बाकी मेरी क्लास है ना शाम को डेली पाँच बजे होती है, मैं बता दे रहा हूँ आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहां से जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हो, जिससे क्या होगा, यहाँ आपको Unacademy लर्निंग ऐप पर जो लाइव क्लास रहती है ना वो भी मिलेंगी आपको, और रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिल जाएंगी, जिससे आपका बहुत सारा सिलेबस कवर भी हो जाएगा ना। और साथ में क्या है, साथ में क्या है, टेस्ट भी होते हैं, टेस्ट भी कराता हूँ मैं, जिससे आपको रिवीजन और टेस्ट भी हो जाएगा, है ना। तो अगर आप फर्स्ट टाइम जा रहे हो तो आपको Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, कोड यूज़ करना है HKG1। क्या कोड यूज़ करना है, HKG1 कोड यूज़ करना है। जैसे ही आप कोड यूज़ करोगे तो आपको मेरी क्लासेस के साथ में सारे क्लासेस खुल जाएंगे, आपकी ओपन हो जाएंगे, ठीक है। वहाँ अगर फर्स्ट टाइम जा रहे हो तो आपसे कोड मांगेगा, तो कोड क्या यूज़ करना है, HKG1, और आपको सारी क्लासेस ओपन हो जाएंगी। तो क्लासेस लीजिए, आनंद लीजिए, बस हो जाएगा, फिर क्या है। चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आर यू रेडी? हाँ ना, आपको जी सर बढ़ जाओ अब तो, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन। अरे वाह, ये भी सी सेट में पूछा गया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी बड़ी संख्या है? निम्नलिखित में से कौन सी बड़ी संख्या है, बताओ जल्दी से। देखो भैया, अगर मैंने क्या कहा आपसे, देखो हम ये कह रहे हैं अगर ये प्रश्न आता है ना तो कैसे करेंगे आप? हमने कहा एक सेकंड में आंसर बताओगे। देखो आप कभी भी ध्यान रखना, जैसे एक बटे ए है और इसकी पावर माइनस की कुछ है, माइनस का एम है, तो ये हमेशा अगर होता है ना तो ये पॉजिटिव कब होती है, इसे ए की पावर एम हो जाती है। पॉजिटिव कब होगी, जब न्यूमरेटर का डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर का न्यूमरेटर हो जाता है, क्लियर है, तब पॉजिटिव होती है। जैसे इसे क्या लिख सकते हो, दो की पावर छः, इसे क्या लिख सकते हो, चार की पावर तीन, इसे क्या लिख सकते हो, तीन की पावर चार, और इसे क्या लिख सकते हो, छह की पावर दो। अब आपको, अब तो बहुत आसान है सर निकालना, अब तो बता देंगे कौन सी बड़ी है। अब आपको सर अब तो बता देंगे कौन सी बड़ी है। देखो दो की पावर छह कितना होता है, चौसठ, चार की पावर तीन, चार चौक सोलह चौक चौसठ, ये भी चौसठ, तीन की पावर चार इक्यासी, और दो छह की पावर दो छत्तीस। तो सबसे बड़ा क्या है, इक्यासी, मतलब सबसे बड़ी क्या है, तीन की पावर एक बटे तीन की पावर चार, माइनस के माइनस के चार, एक बटे तीन की पावर माइनस चार, यही आंसर है आपका।
क्या समझ में आ गया? क्या समझ में आ गया आपके? बोलो हाँ ना, आपको जी सर समझ में आ गया, सब समझ में आ गया। क्लियर है? ये आप घातांक करने के कुछ नियम हैं। मैंने क्या कहा, जैसे ए की पावर माइनस एम है तो इसे क्या लिख सकते हैं, ए वन अपॉन ए की पावर एम, ये लिख सकते हैं। अगर ये ये दे रखा है वन अपॉन ए की पावर माइनस एम, तो ये न्यूमरेटर ऊपर डिनोमिनेटर नीचे, सॉरी हाँ डिनोमिनेटर ऊपर न्यूमरेटर नीचे, तो क्या हो जाएगा, ए की पावर एम हो जाएगा। क्लियर है ना? ऐसे ही हमने कर दिया, पॉजिटिव पावर बनाई तो क्या हो गया, इस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से। तो देखा ये भी चौंसठ है, ये भी चौंसठ, ये इक्यासी, छत्तीस, तो सबसे बड़ा क्या, वन अपॉन थ्री की power minus four, one upon three की पावर माइनस फोर, ये आपका बिल्कुल सही उत्तर है। क्या समझ पाए आप? क्या इस प्रश्न को आप समझ पाए? आपको जी सर बिल्कुल समझ में आ गया हमारे, आ गया ना? कर पाओगे क्या ऐसे क्वेश्चन? हो जाएंगे ना? चलिए वेरी गुड। तो मुझे उम्मीद है इस पैटर्न के आप सारे क्वेश्चन कर पाओगे। तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा। सी सेट में पूछा गया वही क्वेश्चन जो 2020 के पेपर में आया था, और आंसर बताइए क्या होने वाला है। इस प्रश्न का जवाब बताइए क्या होगा। मेरे प्रश्न का जवाब दो जल्दी से, जल्दी से बताओ। अब तो आपको कोई देरी नहीं होगी ना, जल्दी से बताओ। यहीं से मैंने शुरुआत करी थी। रेशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है? आप कहोगे सर परिमेय संख्या है, ये परिमेय नंबर है, रेशनल है। देखो जल्दी से बताओ, आप क्या करो सर, फोड़ देंगे इस सवाल को। कैसे? वन प्लस ट्वेंटी सेवन या पॉइंट टू सेवन की पावर बार है, तो आप इसे क्या लिखोगे, वन प्लस ट्वेंटी सेवन अपॉन क्या करेंगे इसे, नाइन्टी नाइन। नौ से काटेंगे तीन बार, नौ से काटेंगे ग्यारह बार, ग्यारह एकन ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह, चौदह बटे ग्यारह। तो क्या ऑप्शन है? क्या ऑप्शन है आपको? है कौन सा है? बी। तो उड़ा दिया, आंसर क्या आ गया? बी आ गया। आंसर क्या आ गया? बी आ गया। क्या आपके समझ में आया ये प्रश्न? जल्दी से बताओ, क्या ये क्वेश्चन आपके समझ में आ गया? कर पाओगे क्या? आपको जी सर कर लेंगे, कर लेंगे ना, हो जाएगा ना। देखो मैंने क्या कहा, one point two seven two seven two seven dot dot dot, इसे क्या लिख सकते हैं, वन पॉइंट टू सेवन पर बार लिख सकते हैं। आपको जी सर लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे और क्या लिख सकते हैं, और ऐसे लिख सकते हैं, one plus point two seven पे बार, one plus twenty seven upon ninety nine, नौ से कटेगा तीन बार, नौ से कटेगा ग्यारह बार, ग्यारह एकन ग्यारह और तीन चौदह बटे ग्यारह। तो आंसर क्या आएगा, चौदह बटे ग्यारह। सी सेट 2020 में पूछा गया प्रश्न था और इसका जवाब था चौदह बटे ग्यारह। और आप इसे उड़ा देंगे, देखते ही आप कर पाओगे। क्लियर है? उड़ा दोगे ना? आप कहोगे हाँ सर अब टेंशन मत लो आप, हम तो उड़ा देंगे, सबको उड़ा देंगे। <laughs> क्लियर है? समझ में आया? हाँ ना बोला करो, हाँ ना समझ में आया नहीं आया बोला करो सब लोग, है ना। जैसे और सारी चीजें पता चल गई, एक अच्छी सी फीलिंग आएगी, यस सर कर सकते हैं, आई डू इट सर, मैं कर सकता हूँ, कर सकता हूँ, सब कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा।
बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन और उड़ा दीजिए सवाल को, क्या आंसर होने वाला है। क्वेश्चन कह रहा है x की पावर n, दिखा दे रहा हूं मैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। x की पावर n है माइनस a की पावर n है, ठीक है, ये पूर्णतः विभाजित है, ये डिविजिबल है किससे, x minus ए से। किससे विभाजित है, x minus ए से। तो बताओ कब होगा, मैंने क्या बताया, बीच में माइनस का साइन हो, दोनों जगह होगा। ये ऑड नंबर है तो भी होगा, अभी बताया था ना पीछे, और इवन नंबर है तो भी होगा। आपको अच्छा मतलब ऑड है इवन है, इसका मतलब ये नेचुरल नंबर कोई भी हो, कोई भी नेचुरल नंबर हो, तो आपको सर एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है। देखो पहला ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन क्या है, n is an natural number, n is even, तो आपको सर इवन भी हो सकता है, n is an odd, आपको ऑड भी हो सकता है, लेकिन ये दोनों में आ रहा है, ये सी दोनों में आ रहा है। N is a natural number मतलब या तो इवन भी हो सकता है ऑड भी हो सकता है, कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है, इवन हो सकता है, ऑड हो सकता है, कोई भी नेचुरल नंबर ये हो सकता है। क्लियर है? तो आंसर हमारा क्या रहेगा, सी रहेगा। बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे पता है, आंख बंद करके करेंगे, ओहो ऑप्शन मिल गया n is an even number, यही लगा दिया। नहीं भैया, और तो देख लो नीचे, तो कहीं और तो नहीं है, समझ रहे हो, और भी तो नीचे देख लो, कहीं और तो मिल नहीं रहे। हाँ ये सही है कि इवन नंबर होगा, ये भी सही है ऑड होगा, ये भी सही है कोई प्राइम नंबर भी हो सकता है, लेकिन भाई साहब इन तीनों को जो मिक्स करके बना रहा है ये रहा, क्या है, n is an, n is a natural number, n कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है, n कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है। तो आंसर क्या आएगा, सी आएगा। आंसर क्या आएगा, सी आएगा। जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, सी रहेगा सर, बिल्कुल सही उत्तर है सी। क्लियर है, कर पाओगे आप? आपको जी सर बिल्कुल उड़ा देंगे इस सवाल को, कर लोगे? चलिए वेरी गुड, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, बताइए आंसर क्या होने वाला है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए क्वेश्चन आंसर क्या होगा, बोलिए क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, इस प्रश्न का जवाब क्या आने वाला है, बोलिए। तो आप कहोगे सर सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा लॉजिक है भाई साहब, अगर पता है तो कर लोगे, नहीं तो भूल जाओगे। देखो मैंने क्या कहा इस प्रश्न में, दो संख्याओं का योगफल 40 है, मान लिया ए और बी कोई संख्या है, इनका योगफल 40 है तथा गुणनफल 375 है। आपको सर ए इंटू बी बराबर 375। अब ये कह रहा है इनके व्युत्क्रमों का बताना है प्रोडक्ट, इनके रेसिप्रोकल का सम बताना है। इनका रेसिप्रोकल क्या होगा, आपको sir one upon A one upon B, इन्हें ऐड करेंगे तो ए बी नीचे कॉमन आ गया, यहाँ देखेंगे ए प्लस बी, आप देखो अरे वाह ये तो चमत्कार हो गया, यानी सम अपॉन क्या कर देंगे प्रोडक्ट। सम कितना है आपको सर सम है 40, प्रोडक्ट कितना है 375। मैंने कहा 5 से काट दो भैया, 5 से कितने बार कटेगा 8 बार, और ये 5 से 75 बार काट दो, पांच सत्ते पैंतीस और पचम पच्चीस, यानी आंसर क्या आएगा आठ बटे पिचहत्तर। आंसर क्या आएगा आठ बटे पिचहत्तर।
बाकी मैंने आपको डायरेक्ट भी बताया है कैसे कि अगर कभी भी रेसिप्रोकल का सम बताया तो ये आप डायरेक्ट भी दिमाग में रख सकते हो कि रेसिप्रोकल का सम क्या होता है। सम क्या होता है, नेचुरल जो भी नंबर दे रखे हैं, नंबर का सम, नंबर का सम अपॉन प्रोडक्ट, नंबर का सम अपॉन प्रोडक्ट। सम कितना है 40, प्रोडक्ट कितना है 375 और आंसर क्या आएगा आठ बटे पिचहत्तर। आंसर क्या आएगा आठ बटे पिचहत्तर। क्या मेरी बात समझ में आई, जल्दी से बताओ आंसर क्या आएगा आठ बटे पिचहत्तर। क्लियर है? बोलो हाँ ना, जल्दी से बताइए। आपको सर समझ में आ गया सब, टेंशन मतलब सब लॉक कर दो, आंसर बिल्कुल सही आ गया। ठीक है, तो कभी भी रेसिप्रोकल का सम अगर पूछा जाए आपसे तो आपको क्या करना है, नंबर का सम, क्लियर है, और अपॉन क्या करना है प्रोडक्ट, वही उनके रेसिप्रोकल का सम हो जाएगा भाई साहब। इतनी सी कहानी है बस, जो आपको बतानी है वो आपके समझ में आ चुकी है। क्लियर है, चलिए तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ ना बोलो जल्दी से बताओ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। यस, तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, बताइए, इसे उड़ा दीजिए सवाल को। यदि किन्हीं तीन क्रमागत विषम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल 147 है, यदि किन्हीं तीन क्रमागत विषम प्राकृतिक संख्या, किन्हीं तीन क्रमागत, ठीक है, कॉन्जिक्यूटिव और नेचुरल नंबर है, उनका योगफल 147 है, तो बीच वाली संख्या क्या होगी? आपको एक सेकंड लगेगी सर, मैंने बताओ कैसे, 147/3 और आंसर कितना आएगा आपको सर चार ती बारह दो और ये सॉरी चार ती बारह चार हो गया, और ये करेंगे नौ ती सत्ताईस, आंसर आ गया उनचास। मैंने कहा अच्छा वाह, तुम तो चमत्कार कर दिए, तुम तो चमत्कार कर दिए। मैंने कहा सर ऐसे ही करते हैं। आप क्या कहोगे सर हम तो ऐसे ही करते हैं। लेकिन कोई बच्चा कहेगा सर हमें भी बताओ कैसे करना है। देखो तीन संख्या है लगातार, उनका सम कितना है 147 है। ठीक है, अब देखो बेसिक से अगर समझना है तो बेसिक से समझो। माना कि पहली संख्या क्या है, ए है, विषम संख्या पहली ए है। दूसरी विषम संख्या जैसे मैंने कहा पहली तीन है, तीन के बाद पांच आती है, सात आती है, तो हर किसी में दो जोड़ना पड़ता है आगे के लिए। तो कहोगे आप पहली क्या हो जाएगी ए, दूसरी क्या हो जाएगी ए प्लस टू, तीसरी क्या हो जाएगी ए प्लस फोर, तो बराबर कितना है 147। आपको ठीक है, ए ए ए कितना हो गया थ्री ए, प्लस कितना है सिक्स, सिक्स उधर जाएगा तो 147 माइनस सिक्स, तो आपको सर कितना है three A is equal to one forty one. Clear है, आपको सर काट दो, तीन से काटेंगे कितने बार कटेगा, तीन से चार बार, और तीन से कितने बार सात बार, सैंतालीस हो गया। पहली सैंतालीस है, हमें बीच वाली बतानी है, हमें बीच वाली बतानी है, तो सैंतालीस और दो कितना हो गया उनचास, उनचास हो गया। लेकिन आपको सर आपने कैसे किया था वो, मैंने ऐसे किया था, समझ लो मैंने कैसे किया था, मैंने ऐसे किया था। मैंने क्या कहा, मैंने ऐसे किया था कि लगातार संख्या है और उनका योगफल अगर एक है तो वास्तव में जो उनका औसत होगा ना, जो उनका एवरेज होगा, वही बीच वाली संख्या होगी। तो कितनी संख्या है, कितनी है, तीन, तो एवरेज क्या होगा, कुल नंबर बटे कुल योग बटे कुल संख्या। तो डायरेक्ट हमने काट दिया और डायरेक्ट कितना आ गया, उनचास। मतलब जो उनका एवरेज होगा वो बीच वाला ही होगा, जो बीच वाला नंबर है ना वही एवरेज होगा। अगर लगातार कोई संख्या है तो उनका जो बीच वाला नंबर है ना वही औसत होगा। तो आपने देखा औसत कितना है, उनचास, इसका मतलब संख्या भी बीच वाली कितनी है, उनचास। तो ऐसे भी कर सकते हो, लॉजिक लगाया करो। देखो जहां दिमाग में जो आ जाए आप कर दो, क्लियर है। लेकिन दिमाग में कब आएगा, जब दिमाग में कुछ होगा। तो दिमाग में अपन डाल रहे हैं ना, अपने दिमाग में सेट कर रहे हैं ना आपके, समझ रहे हो ना। तो ये सारी कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में होंगे तभी तो दिमाग चलेगा। क्लियर है, वेरी गुड। तो बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या होगा आपका। क्या इतनी बातें आपके समझ में आ रही हैं, कर पाओगे? यस, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एक सेकंड में जवाब दे सकते हो इस क्वेश्चन का, और बताइए आंसर क्या होने वाला है, केवल एक सेकंड में बताओ। दो संख्याओं का योगफल 22 है, एक संख्या का 5 गुना दूसरी संख्या के 6 गुने के बराबर है, तो उनमें से बड़ी संख्या क्या है? उनमें से बड़ी संख्या निम्न है, कौन सी है? आप कहोगे सर इतना छोटा सवाल है, इसे तो एक सेकंड में कर देंगे। मैंने अच्छा, मैंने कैसे कर दोगे? आपको सर ऐसे करेंगे, देखो कैसे करेंगे, देखो मैंने क्या कहा, कैसे करेंगे आपको सर ऐसे। ये क्या करा है, एक संख्या का 5 गुना, मतलब पहली संख्या का 5 गुना बराबर है दूसरी संख्या के 6 गुने के। मैंने ठीक है, तो आप कहोगे सर ए अपॉन बी बराबर कितना होगा, छह बटे पांच। मतलब मैंने कहा ए के सामने ए है और बी के सामने बी है, तो ए की जो वैल्यू है वो छह है और बी की वैल्यू कितनी है, पांच। मतलब अगर ए का मान पांच छह है तो बी का मान कितना है, पांच, बी का मान कितना है, पांच। आपको बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। मतलब मेरे हिसाब से ए की वैल्यू अगर छह है तो बी की पांच होगी, टोटल छह और पांच कितना हो गया, मेरे हिसाब से सम कितना हो गया, ग्यारह, और सवाल में सम कितना है, बाईस। जब ग्यारह बराबर बाईस तो एक बराबर कितना है, दो। तो पूछिए बड़ी संख्या, तो बड़ी छह है या पांच है? आपको सर बड़ी छह है, तो छह गुना दो और आंसर क्या आएगा, बारह। आंसर क्या आएगा, बारह। क्या दिखाई दे रहा है? क्या आपको आंसर दिखाई दे रहा है? आपको सर दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है, सब दिखाई दे रहा है। तो आंसर कितना आएगा, बारह आएगा। आंसर कितना आएगा, बारह। क्लियर है? क्या मेरी बात आपको समझ में आई? कर लोगे क्या? हो जाएंगे क्या? वेरी गुड। देखो एक बार फिर समझ लो। मैंने कहा भैया एक बार और फिर से समझ लीजिए, आपको समझा दो सर। देखो पहली संख्या का कितना गुना है, पांच गुना। पहली संख्या का कितना गुना है, पांच गुना। पहली संख्या का पांच गुना दूसरी संख्या के छह गुने के बराबर है, तो पहली बटे दूसरी करोगे तो छह बटे पांच।
तो इसका मतलब देखो, अगर दूसरी संख्या आपने देखो छह और पांच टोटल इनका सम कितना है, आप कहोगे सर इनका सम है ग्यारह है, कितना है ग्यारह, और सवाल में कितना है बाईस, सवाल में कितना है बाईस। जब दो बराबर अगर बाईस है तो एक बराबर कितना है दो, एक बराबर कितना है दो। जब भैया एक बराबर अगर दो है, एक बराबर अगर दो है तो मुझे बतानी है बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या छह है और छह गुना दो कर देंगे और आंसर कितना आएगा बारह, आंसर कितना आएगा बारह। तो जो आंसर होने वाला है ना वो बारह होने वाला है। कितना होने वाला है बारह। बिल्कुल सही उत्तर है इसका बारह, बिल्कुल सही जो आंसर है इसका क्या है बारह। क्लियर है? क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई क्या? जल्दी से बताओ, क्या ये समझ में आ गया आपको? जी सर। और सबको कमेंट करते रहना है, ठीक है ना, हाँ ना बोलते रहना है। क्लियर है? तो ऐसे सारे क्वेश्चन कर पाओगे आप, हो जाएंगे ना ऐसे क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं होगी ना, बिल्कुल नहीं होगी ना। Okay, very good very good very good. चलिए तो, तो इस तरह के सारे क्वेश्चन करिएगा, ठीक है ना, और अपना ख्याल रखिएगा, ठीक है ना, मस्त रहिएगा, है ना, प्रैक्टिस रिवीजन करते रहिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम क्लास ले रहे हो ना तो आपने क्या करना है, फिर आपको जाकर बहुत सारी जो क्लासेस पड़ी हुई हैं उन क्लासेस को देखना है। Let's crack UPSC CSE Hindi के चैनल पर, बाकी Unacademy पर डेली लाइव क्लास होती है शाम पाँच बजे, सबको आना है, ठीक है। चलिए ध्यान रखिए, मस्त रहिए, ख्याल रखिए अपना, बाय बाय, टेक केयर।